आइए हमारे सामने महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज है, सही प्रश्नों को हल करते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं और प्रयास ये करेंगे आप लोग भी आराम के साथ इसे महत्वपूर्ण तरीकों से पढ़ते रहिएगा और अपना बेस्ट देते रहिएगा। यहाँ पे पहला है कि निम्न में से कौन सी प्राकृत संख्या है। प्रश्न आपके सामने है। यहाँ पे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक प्राकृत संख्या है। तो जल्दी जल्दी कमेंट करिएगा, अपने जवाब दीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सी प्राकृतिक संख्या है, तो बताइए कौन सी संख्या है। यहाँ पे दिया गया है प्रश्न नंबर एक में जी, निम्न में से कौन सी प्राकृतिक संख्या है। यहाँ पे ऑप्शन है आपके पास एक, बी, ई, सी, डी। कौन सी प्राकृतिक संख्या है, कमेंट करके आपने जवाब दीजिएगा। देखिए यहाँ पे आ, आपको कई चीज़ें देखने को मिलेंगी कि प्राकृतिक संख्या किसे कहते हैं। एक छोटा सा प्रश्न आता है, इस तरह से आपकी पूरी क्लास रिवीजन भी हो जाएगी, जो हम लोगों ने पढ़ा है पढ़ाया है वो सारी कॉन्सेप्ट भी यहाँ से पूरा तरह रिपीट हो जाएगा, पूरी तरह से रिवीजन हो जाएगा। पहले हम लोगों ने पढ़ा था निम्न में से कौन सी प्राकृतिक संख्या, तो हमने यहाँ देखा कि गिनती की संख्याओं को प्राकृतिक संख्या कहते हैं, जैसे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ऐसा हम लोगों ने पढ़ा था। तो यहाँ पे जीरो नहीं होता, ये क्लियर है आपका, ये नहीं होता, ये पाई अपरिमेय होता है, तो इससे स्पष्ट हो गया आपका विकल्प एक सही है। इसका में जो पहला है आपका वो क्या होगा, विकल्प ए इसका राइट आंसर होगा। तो उम्मीद करते हैं ये सेशन आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि कौन सा इसमें सही है। स्पष्ट हुआ कि कौन सी संख्या प्राकृतिक संख्या है, क्यों, आइए उसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। ऐसा क्यों, क्योंकि यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि जैसे अगर गिनती की संख्या की बात करें, प्राकृतिक संख्या की बात करें तो एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, इसे भी क्या है क्रमशः अगर बढ़ते जाए, थोड़ा पेन को मोटा कर लिया, ठीक, छः, फिर यहाँ पे सात, फिर डॉट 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 अनंत तक। तो यहाँ पे हमने ये देखा कि आ, यहाँ पे सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या एक होती है, सबसे बड़ी अनंत। तो प्रश्न नंबर एक का जो यहाँ पे जवाब होगा ये ए होगा, क्योंकि ये देखिए जीरो नहीं होगा क्योंकि यहाँ सबसे छोटी पूर्ण संख्या है, माइनस नहीं होगा क्योंकि ऋण पूर्णांक है, ये एक अपरिमेय है, इसलिए जो आपका एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, विकल्प ए इसका राइट आंसर होगा, यानी विकल्प ए इसका सही जवाब होगा। ठीक, तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। ठीक, यहाँ तक हो गया। अब आगे देखते हैं हम लोग दूसरे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। ये पहला प्रश्न हो गया, बात है प्रश्न नंबर टू की तरफ। यहाँ पे प्रश्न नंबर टू दिया गया है कि निम्नलिखित में से स्थानीय मान निकालिए। तो हमने पढ़ लिया था स्थानीय मान क्या है। तो ये क्लास में अगर आपने अगर पीछे कोई भी क्लास आपकी अगर छूट गई होगी, मिस हो गई होगी, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, ना कोई डरने की जरूरत है, ना कोई हम लोग को अन्य तरह से सोचने की जरूरत है, क्योंकि अभी हम आपके सारे टॉपिक को क्लियर कर देंगे, सारे कॉन्सेप्ट आपके हम क्लियर कर देते हैं एक एक करके हम। तो यहाँ पे हमने देखा कि इसमें स्थानीय मान क्या होगा, किसी संख्या का स्थानीय मान कैसे निकालते हैं यह आपको पता है। जैसे पूछा है दिए गए संख्या में नौ का स्थानीय मान क्या होगा, तो कुछ नहीं करना है, यहाँ पे पहले हमने नौ लिखना है। क्या लिखना है, नौ। नौ के बाद हमें देखना है इसके दाईं तरफ कितने नंबर है, तो हमें ज्ञात हुआ इसके दाईं तरफ एक दो तीन चार नंबर है, तो हम इसके आगे चार जीरो लगा देंगे, जीरो एक जीरो दो जीरो तीन जीरो चार जीरो। अब देखते हैं ऐसा विकल्प आपका कहाँ है, तो बताइए जल्दी से ऐसा विकल्प कहाँ है, ऐसा जब विकल्प कहाँ है आपका? ए है, बी है, सी है, डी है, कौन सा विकल्प आपका है इस आधार पर? तो जल्दी से कमेंट करके आप हमें बताइएगा निम्न में से ऐसा विकल्प कौन सा है। बताइए आप लोग जल्दी से कमेंट करके हमें बताइएगा निम्नलिखित में से ऐसा मिलता जुलता कौन सा विकल्प है। तो जल्दी से अपने कमेंट के जवाब दीजिएगा हमें। उम्मीद करते हैं कि आप इसका आंसर सही और सटीक बताएंगे। तो यस, आप साफ इसका उत्तर आपके सामने पोल है, यहाँ पे पोल भी कर सकते हैं, यहाँ पे डी होगा इसका आंसर क्या होगा, डी इसका राइट आंसर होगा। डी क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, आगे देखते हैं अगले प्रश्न की तरफ से पूछा है कि निम्नलिखित में से दिए गए संख्या का स्थानीय मान और जाति मान का अंतर बताएं। देखिए इस प्रकार के प्रश्नों को हमने हल किया था और हमने बताया था कि किसी संख्या के स्थानीय मान जाति मान कैसे निकालेंगे। इसमें पूछा दो के, तो बयालीस हज़ार छः सौ चौवन है। तो हम लोग देखते हैं यहाँ पे बयालीस हज़ार छः सौ चौवन कितना था, बयालीस हज़ार छः सौ चौवन में दो का स्थानीय मान और जाति मान निकालना है। तो हम क्या करेंगे, दो का स्थानीय मान और जाति मान, स्थानीय मान क्या होगा, यहाँ पे दो लिख दिए, उसके बाद तीन संख्या है तीन जीरो लिख दिए, हाँ तीन दो के बाद तीन संख्या तीन जीरो लिख दिए, तो इसका स्थानीय मान हो गया। जाति मान और स्वयं संख्या होती है, ये हम लोगों ने पढ़ाया था। इसका अंतर निकालना है, दो इसमें से घटा देंगे तो क्या होगा, उन्नीस सौ अंठावन, क्या हो जाएगा उन्नीस सौ अंठावन। इस प्रकार दिए गए जो प्रश्न का उत्तर होगा वो क्या होगा, ये आपका कौन सा प्रश्न था, ये आपका प्रश्न नंबर तीन का था ना, ये आपका प्रश्न नंबर तीन का हो गया। ठीक, तो यहाँ पे हमने देखा इस तीन में क्या होगा उन्नीस सौ अट्ठावन, अर्थात यहाँ पे विकल्प सी आपका सही है। विकल्प सी क्या है, यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। अगला क्या है प्रश्न आपका, अगला यहाँ पे दे रहा है कि नीचे में से सत्ताईस हज़ार तीन सौ सात में आए दोनों स्थानीय मानों का अंतर क्या होगा। यहाँ पे दोनों स्थानीय मान का अंतर पूछा है, प्रश्न में ध्यान से देखिएगा, प्रश्न नंबर चार के बारे में पूछा है, चार के बारे में जिक्र किया जा रहा है। तो यहाँ पे हम दोनों स्थानीय मान किसको देखेंगे, सात का पूछ रहा था, सात का स्थानीय मान क्या होगा, सात के बाद तीन अंक है, तो यहाँ पे लिखा हमने सात, तीन अंक है तीन जीरो, एक दो तीन, यहाँ पे सात अकेले है, यहाँ पे हमने क्या लिख दिया, केवल सात लिख दिया। अब इसका स्थानीय मान अंतर पूछा है, अंतर करिए, सब्ट्रैक्ट करिए, कितना आता है। तो आपको स्पष्ट हो गया कि इसका अंतर क्या है, क्योंकि यहाँ पे कि दोनों स्थानीय मान पूछा है, न कि जाति मान। यहाँ पे बात को ध्यान देना है, यहाँ पे स्थानीय मान पूछा है और ये हमारी क्लास में अगर आपने पढ़ा होगा तो इसके डाउट आपको तुरंत क्लियर हो जाएंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, आज जी हाँ, जिन्होंने विकल्प ए बताया है उनके आंसर सही है और राइट आंसर है, तो क्या होगा, यही होगा। ठीक, छः हज़ार नौ सौ तिरानवे, क्या होगा, छः हज़ार नौ सौ तिरानवे होगा। इस प्रकार यह टॉपिक आपको समझ में आ गया, आ गया तो अच्छी बात है, नहीं आया तो फिर आप बताइएगा क्या करना चाहिए। ठीक, विकल्प सही है, क्लियर हुआ आपका।
अब अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है, इसमें से दिए गए पाँच हज़ार छः सौ छप्पन में दोनों में पाँच के अंकित मानों का योगफल क्या होगा। उम्मीद करते हैं आप इसका जवाब कमेंट करके जल्दी से बताएंगे। तो बताइए, क्योंकि आपने लगातार रेगुलर क्लास में इसको पढ़ा होगा तो भली बात ही आपको ज्ञात होगा और ये सेक्शन आपको याद भी होगा, जिसे आप आसानी के साथ कर लेंगे। बताइएगा पाँच हज़ार छः सौ छप्पन में दोनों पाँच के स्थानीय मानों का योगफल क्या होगा। तो जल्दी से आप जवाब दीजिएगा कमेंट करके, क्या होगा बताइए। देखिए अंकित मानों का योग पूछा है, इसका पूछा है अंकित मानों का पूछा है। तो यहाँ पे निम्नलिखित में से अगर हम अंकित मान की बात करें, अगर हम यहाँ पे अंकित मान का अंकित अंकित मान की हम बात करते हैं तो क्या होगा। यहाँ पे अगर हम अंकित मान की बात करें तो ध्यान से देखिएगा, आपको दोनों चीज़ समझ में आ जाएगी। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ से अन्य टॉपिक को पढ़ते हैं। एक मिनट रुकिएगा, एक मिनट का। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। तो यहाँ पे हमने देखा कि जो स्थानीय मान था यहाँ पे क्या होगा इनके, जी आप लोगों ने सही बताया, अंकित मानों का योग। तो अंकित मान का योग जब पूछेगा तो अंकित मान क्या होता है, तो कोई भी संख्या जो होती है, कोई भी संख्या, जैसे ये पाँच है तो यहाँ पे ये पाँच के पूछा है, तो अंकित मान हमेशा संख्या ही होती है, कोई भी संख्या हो, इसे हम फेस वैल्यू के नाम से जानते हैं। ये हो जाएगा five plus five equal to ten, माने इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा, टेन होगा, अर्थात दस होगा। तो अब बात स्पष्ट हुआ कि किसी भी संख्या का जो जातिमान होता है वह दिया गया सदैव संख्या ही होता है, इसलिए इसका आंसर क्या होगा, दस होगा। ठीक, समझ में आया। आगे बढ़ते हैं। तो पहले का क्या हो गया ए, दूसरे का यहाँ पे अगर देखा जाए तो डी, फिर तीसरे का देखा जाए तो सी, चौथे का यहाँ पे ए, पांचवे का डी। यहाँ तक अगर आपको समझ में आ गया ठीक है। आप चाहे तो इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि इसके पहले हमने क्लास में सारी चीज़ों को डिस्कस किया है और हमने पढ़ाया है। अगले क्लास की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे हमने देखा, <clears throat> यहाँ पे एक बात, यहाँ पे ये तो मान मैंने हल किया था। ओह अच्छा, अगला पेज हमें लेना होगा यहाँ से, एक सेकंड रुकिएगा। एक प्रश्न आ गया है कि प्रश्न नंबर पाँच तक हम लोगों ने पढ़ लिया था। अब आगे जो हमारे यहाँ प्रश्न नंबर छः आया है। छः में क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से आठ के स्थानीय मान क्या है। आठ का स्थानीय मान पूछ रहा तो आप बताइए कमेंट करके कि आठ का स्थानीय मान क्या होगा। जल्दी से आपने कमेंट करिए, कमेंट करके आपने जवाब दीजिए कि निम्नलिखित में आठ का स्थानीय मान क्या होगा। बताइए आठ का स्थानीय मान क्या होगा, बताइए। देखिए आठ का स्थानीय मान पूछा है तो यहाँ पे आठ है, ठीक। तो आठ के बाद, जी हाँ आठ है, आठ के बाद यहाँ पे कितने दो अंक है, यहाँ पे हमने लिख दिया आठ।
देखिए आठ दशमलव उधर है, यहाँ पे हमने लिख दिया आठ, क्योंकि आठ का पूछा है तो इस दशमलव से कोई मतलब नहीं, हमें इधर तक एक अंक है, आठ के बाद एक जीरो लिख दिया, कितना होगा अस्सी। तो यहाँ पे क्या होगा, इसका उत्तर डी होगा, डी होगा। समझ में आया क्यों डी होगा, क्योंकि यहाँ पे देख रहे हैं ना, यहाँ आठ, आठ के बाद दाईं तरफ एक ही अंक है, दशमलव कोई वैल्यू नहीं है, दशमलव लिखना है तो उसके बाद दशमलव के बाद जीरो जीरो लिख दो, तो इसकी वैल्यू कितनी होगी हमेशा फिर एट्टी ही होगी। इस प्रकार इसका उत्तर क्या होगा, ये होगा। ठीक, इस प्रकार इसका उत्तर क्या होगा, डी इसका राइट आंसर होगा। डी इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। ठीक, आगे देखते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सेवन की तरफ। हमें ये पूरी तरह से एनसीईआरटी पैटर्न पे परीक्षा में जो पूछे जाते हैं उन परीक्षा में पूछे जाने प्रश्नों के आधार पर ये प्रश्नों की सीरीज आपके लिए लाई गई है। उम्मीद करते हैं सारे कॉन्सेप्ट आपको एक तरफ से एक एक करके पूरी तरह से क्लियर हो जाएंगे। यहाँ पे यहाँ पे आपका एक प्रश्न आता है कि निम्नलिखित में से एक का स्थानीय मान ज्ञात करना है। अब देखिए, अब यहाँ पे थोड़ा सा डाउट होगा आपका प्रश्न नंबर सात में कह रहा है कि एक का स्थानीय मान, एक का स्थानीय मान एक यहाँ है तो हमने एक लिख दिया। ठीक, क्या किया हमने, एक लिख दिया। उसके बाद इसकी बाईं तरफ कितने संख्या, दशमलव, क्योंकि दशमलव के दाईं तरफ है ये, हमने पढ़ाते समय इस बात को पूरी भली भांति समझा दिया था। तो बाईं तरफ कितना, एक दो तीन, तीन अंक है, तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, तीन जीरो बढ़ाएंगे, एक जीरो दो जीरो तीन जीरो, फिर पॉइंट का चिन्ह लगाएंगे, फिर ये जीरो, उसके बाद जीरो हो जाएगा। इसका स्थानीय मान क्या होगा, zero point zero zero one, माने ये आंसर कहाँ पे है, चला ये आंसर बी है, इसलिए इसका आंसर जो होगा वह बी इसका राइट आंसर होगा। बी क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा, या इसका बी सही जवाब होगा। ठीक है, तो क्लियर हुआ आप लोग का, इसका बी क्या है, राइट आंसर, बी इसका सही जवाब है। आगे हम लोग देखते हैं, अगला है कि इनमें दोनों में पांच के नैज्य मानों का योगफल। प्रश्न नंबर एट में देखिएगा क्या रहा, दिए गए संख्या में दोनों में पांच के नैज्य मानों का योगफल क्या होगा। तो जल्दी से आप कमेंट करके जवाब दीजिएगा कि पांच के नैज्य मानों का योगफल क्या होगा। तो बताइए आप लोग, पांच के नैज्य मानों का योगफल क्या होगा। बस नैज्य मान माने अंकित मान होता है, उसे जाति मान भी कहते हैं। तो नैज्य मान का मतलब क्या होता है आप लोग मैंने बता दिया है, इसे ही अंकित मान के नाम से जानते हैं। इसे ही किस नाम से, अंकित मान, अंकित मान, इसे ही जाति मान, इसे ही जाति मान और इसे ही नैज्य मान के नाम से जानते हैं। तो पांच के दोनों पांच माने एक पांच यहाँ एक पांच यहाँ है, इन दोनों का योग पूछा है तो यहाँ हो जाएगा five plus five equal to ten, माने इसका आंसर क्या होगा, डी इसका राइट आंसर। इसका क्या होगा, डी इसका राइट आंसर होगा। आगे कह रहा है निम्नलिखित में से यहाँ पे संख्या दी गई है, मैं दोनों सात के नैज्य मानों का अंतर। याद रखिएगा हमेशा किसी भी संख्या के दिए गए संख्या के नैज्य मानों का योग अंतर जो होता है किसी भी संख्या का हमेशा जीरो होता है, ये याद रखिएगा, एकदम हमेशा याद रखिएगा। क्या होता है, नैज्य मानों का अंतर क्या होता है, हमेशा जीरो होता है, हमेशा शून्य होता है। यहाँ पे दो सात है, एक सात यहाँ है और एक सात यहाँ पे है, तो क्या हो जाएगा, सात में से सात को घटा देंगे, सात में से सात को घटा देंगे तो ये कट जाएगा, तो क्या होगा, जीरो। इस प्रकार इसका उत्तर क्या होगा, सी इसका राइट आंसर होगा। क्योंकि हम ये जानते हैं और आपको भी जानना चाहिए ये भली भांति कि किसी भी कोई भी संख्या हो, कोई भी नंबर हो, जब उसका न्याय्य मान निकालते हैं, उसका अंतर अंकित मान, स्थानीय मान, सॉरी जाति मान का, तो हमेशा उसका जीरो आता है। और दुनिया का कोई भी नंबर हो, दुनिया का कोई भी संख्या हो, ठीक उनके न्याय्य मानों का, उनके अंकित मानों का, उसके जाति मानों का अंतर हमेशा शून्य होता है। आगे देखते हैं हम लोग, अगला प्रश्न यहाँ पे है, कह रहा है कि प्रश्न नंबर दस, प्रश्न नंबर दस की तरफ बढ़ते हैं। वो कह रहा है कि चार सौ छप्पन के घात में चार सौ सत्तावन बराबर होगा। बताइए क्या होगा, एक सम संख्या होगा, एक विषम संख्या होगा, एक सम अथवा विषम में से कोई भी होगा, या जीरो होगा। अब आराम से कमेंट करके आप इस प्रश्न का जवाब दीजिएगा और अपने आप से बताइएगा इसमें क्या होगा। बताइए क्या होगा, आराम से बताइए, कोई जल्दबाजी नहीं है, आराम आराम से हल करके आप बताइए क्या हुआ, बताइए। जवाब तो नहीं आ रहे हैं आप सबके। हम्म चलिए हम बता देते हैं। जब भी किसी भी संख्या के इकाई का अंक, किसी भी संख्या के इकाई का अंक जीरो लिख लीजिएगा, ये नोट डाउन कर लीजिएगा, क्या क्या हो, जीरो, एक, पाँच और छः हो, लिख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा, हमेशा काम देगा आपके लिए। जब भी किसी भी संख्या के इकाई का अंक जीरो, एक, पाँच, छः हो, उसकी घात चाहे जितनी भी लगा देंगे, उसका इकाई का अंक सदैव वही होगा। आइए इसके बारे में आपको थोड़ा सा समझा देते हैं। माने कोई भी संख्या है, किसी भी संख्या के यदि हम इकाई का अंक क्या क्या लगाते हैं, इकाई का अंक यदि जीरो है, एक है, पाँच है, छः है, उसकी घात हम चाहे जितनी भी लगा दे, घात हम चाहे जो लगा दे, इकाई का अंक वही आएगा। जैसे यहाँ पे दे दिया जाए तीन सौ सत्तर के स्क्वायर पाँच तीन दो, इसके इकाई का अंक क्या होगा, इसका इकाई का अंक अगर ज्ञात करना है, इकाई का अंक यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे जीरो है तो यहाँ पे जीरो आएगा। जैसे यहाँ पे दे दिया जाए चार सौ इक्यासी के पावर सात सौ चौंसठ, तो यहाँ पे इकाई का अंक क्या होगा, जब किसी भी दिए गए संख्या के इकाई का अंक एक हो, उसकी घातांक चाहे जितने लगा दे, उसके इकाई का अंक क्या होगा, सदैव वही होगा। फिर जैसे दे दिया जाए पचहत्तर के पावर तीन सौ सात सौ तैंतीस घातांक है। इसकी इकाई अंक क्या होगा? मैंने क्या बताया, जब किसी संख्या के इकाई अंक में ये कोई नंबर हो जीरो एक पाँच छः हो, तो उनके इकाई अंक चाहे जितनी घात लगा दे, घात आपकी चाहे जितनी भी हो, लेकिन उनके इकाई अंक जो होगा वो सदैव वही आएगा। माने जो होगा तो यहाँ पे क्या आएगा, पाँच क्या आएगा, पाँच ही आएगा। जैसे फिर कोई नंबर लेते हैं, जैसे हमने नंबर लिया आठ सौ छब्बीस के पावर तीन सौ इकहत्तर, इसके इकाई अंक क्या होगा, आप कमेंट करके जवाब दीजिएगा। इसके इकाई अंक क्या होगा, इसके इकाई अंक क्या होगा, आठ छब्बीस घात तीन सौ तीस क्या होगा, छः होगा। कि हमने ये देख लिया कि कभी भी संख्या के यदि इकाई का अंक इनमें से कोई जीरो एक पाँच छः में से अगर कोई भी एक है, कोई भी है, तो उसके घातांक हम चाहे जितनी भी लगा दें, घात हम चाहे जितनी भी लगा दें, लेकिन हमेशा क्या होगा, उसके इकाई का अंक वही प्राप्त होगा। एक प्रश्न का जवाब दीजिएगा, उसी के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं। जैसे यहाँ पे दे दिया जाए छियालीस के पावर सैंतालीस के इकाई का अंक क्या होगा, कि इकाई का अंक क्या होगा, जल्दी से बताइए आप लोग। छियालीस के पावर सैंतालीस के इकाई का अंक क्या होगा, छः। कैसे पता? अब ये होगा कि कैसे पता, बिना हल किए कैसे जान गए? आप याद रखिएगा उसका एक ही तरीका है कि दिए गए किसी भी संख्या के यदि इकाई का अंक इनमें से कोई एक आता है, इनमें से कोई एक आता है, उसकी घात हम चाहे जितनी लगा दें, हमेशा उसके इकाई का अंक हमें वही प्राप्त होता है। ठीक, और आप E-Learning With Durgesh से जुड़े रहिएगा आप लोग, E-Learning With Durgesh. ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इसके प्रश्न को देख लेते हैं। यहाँ पे प्रश्न था, तो यहाँ पे जो संख्या दी गई है चार सौ छप्पन के पावर चार सौ सत्तावन, इसके इकाई का क्या होगा, जब हम निकालेंगे तो छः होगा। क्या होगा, छः होगा। क्लियर। अब छः क्या है, एक सम संख्या है, एक विषम संख्या है, सम अथवा विषम में कोई नहीं है, जीरो है तो न जीरो होगा, न यह होगा, न यह होगा, इसका विकल्प ए होगा, क्योंकि छः एक सम संख्या होती है। छः क्या होती है, एक सम संख्या होती है। तो उम्मीद करते हैं आपका डाउट ही क्लियर हुआ होगा, ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं इसके साथ, यहाँ इसका हल हो गया। अब यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे एक प्रश्न आपके सामने आ चुका है, यदि यक्स और वाई, यक्स और वाई दोनों विषम है तो यक्स प्लस वाई का मान क्या होगा। यह भी हमने पढ़ाया है। अगर क्लास हमारी रेगुलर आप पढ़ रहे होंगे, ऑनलाइन अगर क्लास आप पढ़ रहे हैं, तो आप उम्मीद करते हैं आप इसका जवाब तुरंत दे लेंगे, क्योंकि अगर आप लगातार हमारी क्लासेस पढ़ रहे हैं तो हमेशा अगर क्लास मेरी रेगुलर अगर आप हैं हमारी क्लास में, तो आप इस प्रश्न का जवाब आसानी से दे लेंगे।
बताइए। देखिए हमेशा क्या होगा, जैसे एक्स वाई विषम है, विषम संख्या का हम दो एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे हम आते हैं यहाँ पे हमने देखा एक एक लेते हैं, एक तीन लेते हैं, इनका योग क्या होगा चार। एक पाँच लेते हैं, एक सात लेते हैं, कितना आएगा बारह। एक हम नौ लेते हैं, एक हम ग्यारह, कितना आता है बीस। माने किसी भी दो विषम संख्याओं का जब हम योग करते हैं तो सदैव सम संख्या ही प्राप्त होता है, इसलिए इसका उत्तर क्या होगा, बीस का राइट आंसर होगा, बीस का सही जवाब होगा। ठीक, सम होगा, इवन नंबर होगा, जीरो नहीं होगा, सम अथवा विषम नहीं होगा और विषम नहीं होगा। इसका जवाब केवल और केवल ए बीस का राइट आंसर होगा। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आ गया? यहाँ से कोई दिक्कत या कोई समस्या आपको नहीं है? चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है। बारह से तैंतीस तक, बारह से तैंतीस तक गलत कथनों को पहचानिए, गलत कथनों को पहचानिए। बताइए, इसमें है प्रश्न नंबर बारह, माइनस चार सौ चौवालीस एक क्या है? जल्दी से कमेंट करके आप इसका जवाब दीजिएगा। माइनस चौवालीस क्या है? यहाँ पे आपके सामने प्रश्न में विकल्प में भी दिया गया है। क्या दिया गया है? वास्तविक संख्या है, प्राकृतिक संख्या है, पूर्णांक है, ऋणात्मक संख्या है, क्या होगा? जल्दी बताइए आप लोग। इसमें पूछा है कौन सा गलत कथन है, इसमें से चारों में से कौन सा गलत है? गलत पूछा है, गलत पूछा गया यहाँ पे। तो मैं उम्मीद करता हूँ अगर आपने क्लास रेगुलर लिया होगा तो आप इस प्रश्न का जवाब, मैंने कहा ना, आप गलती नहीं कर सकते। आइए देखते हैं इनके बारे में। वास्तविक संख्या किसे कहते हैं? परिमेय और अपरिमेय को हम वास्तविक संख्या कहते हैं, तो ये परिमेय भी है, इसलिए परिमेय और अपरिमेय की संख्या को वास्तविक कहते हैं। माने यहाँ पे अगर हम इस प्रश्न को देखें तो यहाँ पे ये सही है कि वास्तविक संख्या है, यह एक पूर्णांक है, यह एक ऋणात्मक संख्या है। लेकिन इसमें से पूछा निम्नलिखित में से क्या गलत है, तो जब गलत पूछा है तो गलत के लिए यह एक प्राकृतिक संख्या नहीं है, क्योंकि यही पूछा नहीं, यहाँ पे क्या है, यह एक प्राकृतिक संख्या नहीं है, यह एक प्राकृतिक संख्या नहीं है। क्यों? क्योंकि जो प्राकृतिक संख्या होती है वो गिनती की संख्या को प्राथमिक संख्या कहते हैं। जैसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, इस तरह से अनंत। माने गिनती की संख्याओं को प्राकृतिक संख्या कहते हैं। और सभी प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं? एक धन पूर्णांक होती हैं। सभी प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं? एक धन पूर्णांक होती हैं। और जब धन पूर्णांक है, इससे एक बात तो स्पष्ट हो गया, क्या चीज़ है कि आप यहाँ पे धन पूर्णांक और यहाँ पे ये ऋण पूर्णांक संख्या माइनस चार सौ चौवालीस क्या है, माइनस चार सौ चौवालीस, माइनस चार सौ चौवालीस क्या है, यह एक वास्तविक संख्या है, यह एक पूर्णांक है, यह ऋणात्मक। लेकिन पूछा क्या नहीं है, तो नहीं माने जो गलत है वही सही है, क्योंकि इसने पूछा है गलत कथनों को पहचान, क्योंकि आजकल ट्रेंडिंग वाले प्रश्न हैं और आजकल परीक्षाओं में बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, इसलिए इसका आपको जवाब तो जानते रहना होगा। ठीक है, आगे बढ़े हम लोग, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ जो है प्रश्न नंबर तेरह। जल्दी से कमेंट करके बताइएगा जीरो में से ये एक है, क्या है, इसमें क्या क्या सही है, क्या क्या गलत है, दोनों कमेंट करके बताइएगा। बताइए जल्दी से आप लोग। जी हाँ, ऑनलाइन क्लास भी उपलब्ध है, E-Learning With Durgesh से आप जोड़ सकते हैं। जीरो क्या है एक, जीरो क्या है, देखिए यहाँ पे पूछा है जीरो, जीरो के बारे में आप तो जानते होंगे, तो पहले हम देख लेते हैं कि उसमें गलत कथन पहचानना है। तीन सही है, एक गलत है, देखते हैं कौन सही है कौन गलत है। यहाँ पे देखते हैं, यह एक पूर्ण संख्या, जी हाँ यह पूर्ण संख्या है। क्यों? क्योंकि जीरो सहित गिनती की संख्याओं को पूर्ण संख्या कहते हैं। यह एक वास्तविक संख्या है, जी हाँ, धन पूर्णांक, ऋण पूर्णांक, परिमेय अपरिमेय को वास्तविक संख्या कहते हैं। यह एक पूर्णांक संख्या, जी हाँ यह एक पूर्णांक भी है, यह एक पूर्णांक भी है, लेकिन ये क्या नहीं है, तो पता चला यह एक प्राकृतिक संख्या नहीं है और आपके परीक्षा में यही पूछा गया है। अब यही प्रश्न पूछा गया है कि जीरो क्या है, एक प्राकृतिक संख्या नहीं है, और जो गलत है वही सही है, क्योंकि यहाँ पूछा है निम्न में से कौन सा कथन गलत है और हमें गलत कथन की पहचान करनी है, तो गलत कथन की पहचान करनी है तो क्या है, जीरो एक प्राकृतिक संख्या नहीं है। क्यों नहीं है, आइए देखते हैं, क्योंकि अभी जस्ट हमने ऊपर देखा है कि जो प्राकृतिक संख्या होती है वो गिनती की संख्याएं होती हैं, जैसे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस एक्सेट्रा। और सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या एक होती है, एक से छोटी कोई प्राकृतिक संख्या नहीं होती, इसलिए इसका उत्तर जो होगा वह है जीरो, प्राकृतिक संख्या नहीं है, बाकी ये पूर्ण संख्या है, वास्तविक और पूर्णांक है। यहाँ से कोई डाउट, कोई समस्या है तो आप बताइए, नहीं है तो आप इस वीडियो को स्क्रीनशॉट अपने पास सुरक्षित रखिएगा और फिर हम लोग आगे इसके साथ अध्ययन करते रहेंगे। ठीक है, अगला पेज हम लोग लेकर आते हैं।
हल कर लिया था। ये हाल सारे क्वेश्चन हमने हल कर लिए। अब हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ के सारे प्रश्न महत्वपूर्ण हैं क्योंकि आजकल परीक्षा में जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं वो नए ट्रेंडिंग के प्रश्न हैं, और जब नए ट्रेंडिंग के प्रश्न होते हैं तो कहीं ना कहीं आपके लिए हमारे लिए समस्याएं खड़ी कर देते हैं। इसलिए हम लोग इस नए प्रकार के ट्रेंडिंग के जो प्रश्न हैं उसे भी हम लोग आसानी के साथ पढ़ते हुए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे यहाँ पे जो है अब हम लोग को जो पढ़ना है अगला प्रश्न है यहाँ से, इसमें से गलत कथन की छांटना है। क्या करना है, इसमें से देखना है निम्न में से कौन सा सही है और कौन सा गलत है। तो गलत मतलब माइनस दो क्या है, यहाँ पे प्रश्न पूछा है माइनस टू एक क्या है। चार विकल्प है, एक सम संख्या है, पूर्णांक है, वास्तविक संख्या है, पूर्ण संख्या है। इसमें से किसी न किसी प्रकार से तीन विकल्प सही हैं, एक गलत है, तो गलत विकल्प की पहचान करना है। प्रश्न नंबर चौदह में आपको गलत विकल्प की पहचान करना है। आइए देखते हैं इसमें क्या-क्या चीजें सही हैं। तो सही में आपको देखा, आपने जाना कि माइनस दो क्या सम संख्या है। कमेंट करके बताइएगा क्या माइनस दो एक सम संख्या है। आप लोग कमेंट नहीं करते, ऐसा लगता है कमेंट करने के ही पैसे लगते हैं आपके। ये लाइव क्लास चल रही है, अगर आप बाद में भी देखेंगे तो बाद में भी कमेंट करिएगा, ऐसा नहीं अगर बाद में देख रहे हैं तो बाद में कमेंट ना करिएगा। जी हाँ, माइनस दो एक सम संख्या है। ये कह रहा है ये पूर्णांक है। जी हाँ पूर्णांक है, क्योंकि ये ऋण पूर्णांक है। ये क्या है, एक प्रकार का ऋण पूर्णांक है, ऋणात्मक पूर्णांक संख्या है ये। फिर कह रहा है आगे यह एक वास्तविक संख्या है। जी हाँ, हम वास्तविक, क्योंकि एक परिमेय संख्या है और हम परिमेय परिमेय संख्याओं के योग को हम क्या कहते हैं, वास्तविक संख्या के नाम से जानते हैं। तो ये तीनों सही है, गलत पूछ रहा है। तो भैया जी जो गलत है वो क्या होगा आपका, वो होगा चौथा। चौथा माने डी। कह रहा है ये पूर्ण संख्या है और जो गलत है वही सही है। क्यों? क्योंकि पूछा है निम्नलिखित में से गलत कथन का चयन करिए। क्या करिए, गलत कथन का चयन कीजिए। क्या पूछ रहा है, गलत कथन का, गलत कथन का चयन करने के लिए पूछ रहा है। ठीक है, तो गलत कथन के बारे में यहाँ पे बता देते हैं हम। पूर्ण संख्या किसे कहते हैं, जीरो सहित गिनती की संख्या को हम क्या कहते हैं, पूर्ण संख्या कहते हैं। इसलिए सबसे छोटी जो पूर्ण संख्या होती है वह जीरो होती है और सबसे बड़ी अनंत होती है। इस प्रकार यहाँ पे हमें जो उत्तर मिलेगा वह डी, जो गलत है वो सही है, क्योंकि हमें नहीं को ध्यान रखना है। इसमें पूछा था निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है, और मैंने आपको पहले बताया कि आजकल परीक्षा में ये नहीं वाले प्रश्न बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग में है, और खासकर अध्यापक बनना है अगर आपको तो उसके लिए भाई इन तरह के प्रश्नों से तो हमेशा दो चार हाथ होना पड़ेगा, हमेशा रूबरू होना पड़ेगा। आगे बढ़ेंगे हम लोग, अगले प्रश्न में देखेंगे। यहाँ पे एक प्रश्न दिया है, कि ये एक संख्या दिया है माइनस चार बटे तीन और पूछ रहा है कि माइनस तीन, माइनस चार बट माइनस चार से तीन बटे चार, ये क्या है? चार विकल्प यहाँ पे दिया गया है। उम्मीद करते हैं कि आप इसमें से गलत कथन की पहचान करेंगे। सही नहीं बताना है, आपको इसमें से बताना है कौन कौन सा गलत है। आइए हम भी देखते हैं कौन कौन सा गलत है। क्या रहा ये अपरिमेय संख्या है, फिर कह रहे हैं परिमेय संख्या। जी हाँ, यह एक परिमेय संख्या है क्योंकि जिन संख्याओं को p बटा q के रूप में लिखा जा सकता है तथा q का मान जीरो नहीं होता तो वह परिमेय होती है, तो इसे p बटा q के रूप में लिखा जा सकता है। चार चौक सोलह और तीन उन्नीस, उन्नीस बटा चार, तो मतलब इसे माइनस उन्नीस बटा चार के रूप में लिखा जा सकता है। यह एक परिमेय संख्या है। कह रहा है यह एक ऋणात्मक संख्या है। जल्दी से कमेंट करके बताइएगा क्या यह ऋणात्मक संख्या है अथवा नहीं। जी हाँ, यह एक ऋणात्मक संख्या है क्योंकि माइनस उन्नीस बटे चार क्या है, धनात्मक तो है नहीं, यह ऋणात्मक संख्या है, यह भी सही है। फिर पूछ रहा है यह एक वास्तविक संख्या है। जी हाँ, वास्तविक संख्या किसे कहते हैं? क्योंकि परिमेय और अपरिमेय, परिमेय और अपरिमेय जो होता है उनके सम्मिलित रूप को हम वास्तविक संख्या कहते हैं। क्या कहते हैं? वास्तविक संख्या के नाम से हम जानते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं उसे? वास्तविक संख्या कहते हैं। अब जो प्रश्न आपका आएगा वो क्या होगा? यहाँ पे एकदम बात साफ है क्या कि ए क्या होगा? ए अपरिमेय, तो यह अपरिमेय हो नहीं सकता क्योंकि जो परिमेय नहीं वही अपरिमेय होगा, इसलिए इसका जो आंसर होगा वो अपरिमेय संख्या, क्योंकि गलत पूछा है तो गलत कौन सा इसमें कथन ए है, ये गलत है, और जो गलत है वही सही है क्योंकि पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है, गलत कथन की पहचान कीजिए। तो जब गलत कथन की पहचान के बारे में पूछा है तो कहीं ना कहीं यह बातें आपको और हम लोग को दोनों को जानते रहना चाहिए। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, बहुत ही लॉजिकल प्रश्न है, मैं उम्मीद करता हूँ इसके जवाब आप लोग जरूर देंगे। कह रहा है कि ये समझ में आ गया ना, पाई क्या है, पाई क्या है, इसमें से चार विकल्प दिए गए हैं, इसमें से गलत विकल्प की पहचान करना है। आज इस प्रश्न को हम आपसे जानना चाहेंगे और उम्मीद करेंगे कि आप इसके प्रश्न का जवाब जरूर देंगे। बताइए पाई क्या है? इसमें से तीन सही है, एक गलत है। तीन सही है, एक गलत है। गलत विकल्प की पहचान करना है। मेरी बात को समझिएगा, इस प्रश्न में गलत विकल्प को पहचानना है, सही विकल्प को नहीं पहचानना है। तो हमने पढ़ाया है और आपको अगर याद होगा तो ठीक है, नहीं याद है तो मैं इसी बहाने रिवीजन कर दे रहा हूँ, क्योंकि आप लोग अगर ऑनलाइन क्लास जुड़े हैं, अगर पेड क्लास से जुड़े हुए हैं तो आपका डाउट भी क्लियर हो, क्योंकि मैंने इसके पहले सारी वीडियो में आपको पढ़ाया, दो दो घंटे की क्लास मैंने आपको पढ़ाया और समझाया है, पूरी विधिवत व्याख्या करके समझाया है। ठीक है, देखिए कैसे होता है, आइए इसके बारे में पहले थोड़ी थोड़ी बातें आपको बता दें। पाई क्या रहा है, क्या है, तो पाई भैया किसी भी वृत्त के, किसी भी वृत्त की बात करें अगर हम, किसी भी वृत्त होता है जो, ये किसी भी वृत्त के वृत्त के जो परिधि होती है, परिधि की, किसी वृत्त की परिधि और व्यास, किसी भी वृत्त की परिधि और व्यास का जो अनुपात होता है उसे ग्रीक भाषा के पाई से निरूपित करते हैं, जिसका एक सन्निकट मान बाईस बटा सात होता है। तो बाईस बटा सात एक परिमेय संख्या है, किंतु पाई एक अपरिमेय संख्या है। तो पाई एक क्या है? अपरिमेय संख्या है। जब अपरिमेय संख्या है मतलब ये तो सही है, और जब अपरिमेय है क्योंकि परिमेय और अपरिमेय को वास्तविक कहते हैं, माने ए और सी दोनों सही है। लेकिन दुर्भाग्य है कि इस प्रश्न में पूछा है गलत कथन कौन सा है, तो जी गलत ये है बी, क्योंकि कह रहा है ये परिमेय जी नहीं, यह परिमेय संख्या नहीं है, और जो गलत है वही सही है, क्योंकि परीक्षा के प्रश्न में पहले मैंने बता दिया है कि आपको केवल केवल गलत कथनों का ही चयन करना है, सही वालों को नहीं। मेरी बात समझिएगा, आपको सही कथन नहीं बताना है, आपको गलत कथन बताना था। इसमें से तीन किसी तरह सही है और चौथा क्या था, गलत था। ठीक, तो हमें वही बताना जो सबसे सही होगा, चौथा वही। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बहुत ही बारीकी से पढ़िएगा, माने यहाँ पे देखन में छोटन लगे घाव करे गंभीर। आप पैसे दे के पढ़ रहे हैं, आप लाइव क्लास पढ़ रहे हैं, तो हम ये चाहेंगे कि जरा सा भी गलती आप ना करें, क्योंकि अगर आप गलती करते हैं तो कहीं ना कहीं आप अपने लिए और हम दोनों के लिए समस्याएं खड़ी करते हैं। मेरा उद्देश्य है आप हमारी क्लास अगर लाइव सेशन लें, लाइव या बाद में आप देख रहे हैं इस क्लास को लाइव होने के बाद, तो भी आप गलतियाँ जरा सा भी ना करें और आप अपना बेस्ट दें। आगे बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है thirty zero point zero point three four, माने इसे लिख सकते हैं हम जीरो दशमलव तीन चार क्या है। इसमें से चार विकल्प दिया गया है, चार किसी प्रकार में से तीन सही है, एक विकल्प गलत है, उसी गलत विकल्प की ही आपको पहचान करनी है। बताइए जल्दी से, बताइए गलत कथन क्या होगा। हम्म देखिए यहाँ पे क्या होगा, उसके लिए भी आप लोग जानते रहिएगा थोड़ा सी बातें। यह ए परिमेय संख्या, कैसे परिमेय संख्या देखिए, अगर इसे हम भिन्न में बदलेंगे तो ये हो जाएगा चौंतीस, जहां पे दशमलव है उसके नीचे एक, उसके बाद दो अंक है, दो जीरो बढ़ा देंगे, माने चौंतीस बटे सौ माने सत्रह बटे पचास। तो क्या होगा, सत्रह बटे पचास क्या है, एक परिमेय संख्या है। और जिसके सामने कोई चिन्ह न दिया गया हो उसे हम धनात्मक मानते हैं, माने प्लस सत्रह बटे पचास, माने ये धनात्मक हो गई। और परिमेय और अपरिमेय के संयोग को, परिमेय और अपरिमेय संयोग को वास्तविक संख्या कहते हैं। माने यह एक परिमेय है, यह एक धनात्मक है, वास्तविक क्या नहीं है वही आपको बताना है। तो पता चला नहीं कौन सा है, ये आपका सी नहीं है, और जो नहीं है वही सही है, क्योंकि प्रश्न में पहले ही पूछ दिया है, बता दिया है कि गलत कथन का चयन करिए, और जो गलत है वही सही है, जो गलत है वही सही है। अब आपके लॉजिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए, अगर हो गए हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं हुए हैं तो कोई बात नहीं, ठीक है। हम दोबारा से दोबारा समझाएंगे। अब प्रश्न नंबर 18 आपके सामने आया है। उम्मीद करते हैं यह क्लास आपको पूरी तरह समझ में आ रहा होगा और आप इसका जवाब भी आसानी से देंगे। क्या रहा है, 4 और 7 एक के ऊपर बार है, क्या है? तो जल्दी से बताइएगा यह क्या है। इसमें गलत कथन बताना है, गलत कथन बताना है। अब पूछा जा रहा है यह एक परिमेय संख्या है। जी हाँ, यह एक परिमेय संख्या है। कैसे परिमेय है, आइए देखते हैं। ये हो गया, मैंने इसका रूल पढ़ा है आप लोग को, इसलिए मत कहिएगा सर ये कैसे आपने हमें बता दिया। ये हो जाएगा चार सही इकहत्तर बटे निन्यानवे। तो ये चार सही इकहत्तर निन्यानवे क्या है, यह एक परिमेय संख्या हो गई। ये क्या है, परिमेय संख्या हो गई। तो यह ए इसका सही हो गया, माने ए क्या है, सही है, ए माने सही है। और जब परिमेय है तो वास्तविक भी होगी, क्योंकि परिमेय अपरिमेय के योग को वास्तविक कहते हैं। और यह इसके सामने कोई चिन्ह नहीं है, माने इसको धनात्मक मान लिया जाएगा, यह धनात्मक भी है। लेकिन प्रश्न में पूछा इसमें कौन सा गलत विकल्प है। मैंने कहा ना, मैं आपके जो प्रश्न ऐसे तैयार करा रहा हूँ, बेशक विकल्प इसके एक है, लेकिन आपको चारों सही लगेंगे। तो बताइए इसमें से अपरिमेय, अपरिमेय मतलब क्या है, ये तो अपरिमेय हो गया, ये गलत है, और जो गलत है वही सही है। क्यों? क्योंकि परीक्षा के में प्रश्न में ये पूछा है कि गलत कथनों का चयन करिए, इसमें से कौन सा गलत कथन है। उम्मीद करते हैं यह प्रश्न आपको समझ में आ रहा होगा। नहीं आ रहा होगा हमारी पिछली क्लासेज आप देख लीजिएगा, आपने पेड किया है, पेड क्लास पढ़ते हैं, आपने पैसे दिए हैं, तो मैं चाहूँगा आपके पैसे नुकसान ना हो, आप सिलेक्शन के करीब जाएं, और मैं आपको सिलेक्शन के लिए ही पढ़ाता हूं। इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को देखिएगा, अगर आपको बेहतर लगे तो अपने सभी साथियों को बताइएगा E-Learning With Durgesh के साथ जुड़ने के लिए। और दुर्गेश सर, हाँ दुर्गेश सर बिना स्पेस के सर्च करिएगा टेलीग्राम पे, वहाँ पे आपको इसकी लिंक भी उपलब्ध हो जाएगी, डिस्क्रिप्शन पे इसकी पीडीएफ भी उपलब्ध हो जाएगी। सर्च करेगा दुर्गेश सर बिना स्पेस दे जुड़ेगा E-Learning With Durgesh के साथ। आगे बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। तो यहाँ तक अगर किसी कोई दिक्कत कोई समस्या हो तो आप हमें कमेंट करके बताइए ताकि हम अगले पेज की तरफ बढ़ सकें। एक सेकंड रुकिएगा, हम अगला पेज आपके लिए लेके आते हैं। एक मिनट रुकिएगा, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा आपके सामने आ चुका है। यहाँ पे इनमें आपको सेम चीजें बतानी है, निम्नलिखित में से गलत कथनों का पहचान करना है। मेरी बात को समझिएगा, आप गलत कथनों की पहचान करिए। तो जल्दी से आप बताइए इसमें गलत कथन कौन सा है और उनकी आप पहचान करिए। बताइए गलत कथन कौन सा, उसकी पहचान करिए। तो प्रश्न नंबर एक आपका है कि संतानवे क्या है, संतानवे क्या है और क्या नहीं है, दोनों बताना है। संतानवे क्या है और क्या नहीं है, जल्दी से बताइए।
बताइए आप लोग, जल्दी से कमेंट करके बताइए आप लोग, बताइए आप लोग जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए, जल्दी बताइएगा, बताइए। देखिए आइए देखते हैं, आइए इसके बारे में इसका भी ऑपरेशन हम लोग कर लेते हैं। कह रहा है संतानवे, नाइन्टी सेवन क्या है? एक प्राथमिक संख्या है, सही बात, यह एक प्राथमिक संख्या है, प्राकृतिक संख्या, नेचुरल नंबर है, तो ये सही है। कह रहा है यह एक अभाज्य संख्या है, जी हाँ, संतानवे एक अभाज्य संख्या है। और एक प्रश्न यहाँ से और बनेगा, यह दो अंक की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या है, यह दो अंकों वाली सबसे बड़ी अभाज्य संख्या है, और अभाज्य संख्या को ही हम ऋण संख्या कहते हैं, माने ये भी सही है, ये प्राइम नंबर है, माने तीन सही है तो गलत कौन सा होगा? गलत इसमें जो है वो आपका है बी, जो बी गलत है वही सही है, क्योंकि परीक्षा में पूछा है कि आपके प्रश्न में पूछा है कि गलत कथन की पहचान कीजिए, तो गलत कथन आपका बी है, तो इसका बी राइट आंसर होगा, बी इसका सही जवाब है। ठीक है, समझ में आया आप लोग को? आप समझिएगा, क्योंकि ये प्राथमिक संख्या है, क्लियर। अभाज्य संख्या, ऋण संख्या क्या नहीं है, और जो नहीं है वही पूछना है, वही आपको बताना भी है। आगे बढ़े अगले प्रश्न की तरफ। ये देखिए 97 क्या है, 97 जो है, जो संतानवे है, यह क्या है? यह एक प्रकार का अभाज्य संख्या है, और ये सबसे बड़ी, दो अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या सत्तानवे है, दो अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या संतानवे है, और यह प्राथमिक संख्या भी है, मतलब यह प्राकृतिक संख्या भी है, यह नेचुरल नंबर भी है, और यह अभाज्य संख्या, अभाज्य को ही ऋण कहते हैं। मानिए तीन सही है और एक गलत है, जो गलत है वही सही है, क्योंकि विकल्प बी 19 का विकल्प बी राइट आंसर है, क्योंकि गलत प्रश्नों की आपको पहचान करना है, गलत प्रश्नों को ही बताना है। ठीक, कोई दिक्कत किसी को, कोई समस्या नहीं है ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है 20, माने प्रश्न नंबर 20। जरा आप लोग बताइएगा प्रश्न नंबर 20 का जवाब, सभी लोग जवाब दीजिएगा, जो लोग लाइव देख रहे हैं, जो बाद में देख रहे हैं वो भी कमेंट करके जवाब दीजिएगा। कमेंट करते रहा करिए, जवाब देते रहिए, कॉपी पे लिखते चलिए। इसके बाद आपका पूरा number system तैयार हो जाएगा एक ही क्लास से, मेरा पूरा एक डाउट क्लियर क्लास में ही आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। और E-Learning With Durgesh की भाई पेड क्लास अगर आपने लिया है तो उसके लिए आपका नुकसान ना होने पाए, जी हाँ, उसके लिए आपको E-Learning With Durgesh, E-Learning With Durgesh, ठीक है, रेफरल कोड आप ये यूज करेंगे तो आपको यहाँ पे टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगी।
ठीक है, अगला प्रश्न बताइए आप लोग यहाँ से। एक क्या है? सबसे छोटी विषम संख्या। प्रश्न पे आते हैं। जी हाँ, एक क्या है? सबसे छोटी विषम संख्या। जी हाँ, सही बात है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या, तो बताइए क्या सबसे छोटी अभाज्य संख्या है? ठीक है, ये है डी, धनात्मक है, सही बात। ये सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या, जी हाँ, ये सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या भी है, क्योंकि गिनती की संख्या को प्राकृतिक संख्या कहते हैं। इस प्रकार शुरू होती है, ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, एक्सेट्रा अनंत तक। तो यहाँ पे कुछ लोग कह रहे हैं कि सभी करेक्ट है। जी नहीं, आप मेरी क्लास नहीं पढ़े, इसलिए मैंने कहा पेड क्लास अगर आप मेरी पढ़ रहे हैं तो कोई भी वीडियो मेरी मिस मत किया करिए, वरना आपको दिक्कत जरूर हो सकती है। तो इसका जो उत्तर होगा वह होगा विकल्प सी, क्योंकि एक न तो भाज्य होती है न अभाज्य, एक न तो भाज्य होती है और न अभाज्य। ये मैं पढ़ाते समय नोट कराता हूँ और नोट डाउन में मैं बताता हूँ कि यहाँ गलतियाँ कर लीजिएगा, परीक्षा में कोई गलती नहीं करना है, परीक्षा में कोई गलती नहीं करना है, परीक्षा में आपको किसी प्रकार की गलती नहीं करना है, याद रखिएगा। इसका विकल्प जो गलत है वही सही है, क्योंकि पूछा है गलत विकल्पों का चयन करिए, तो गलत क्या है? एक न तो भाज्य होती है ना भाज्य, लिख लीजिएगा, एक न तो भाज्य संख्या होती है और न ही अभाज्य संख्या होती है, याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा आज फिर कहीं, ठीक है। जैसे कहीं अगर पूछ दिया जाए कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है, ऑप्शन दे दीजिए एक, दो, तीन, जीरो। अगर इसमें से पूछ दिया जाए कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है, तो आप कमेंट करके जवाब दीजिएगा इसमें से कौन सा विकल्प आप सही रंगेंगे, यहाँ पे कौन सा विकल्प आप सही करेंगे। एक, दो, तीन, चार। सबसे छोटी अभाज्य संख्या मैंने पूछा है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होती है? दो होती है, एक नहीं होती, दो होगी, दो सबसे छोटी अभाज्य संख्या होती है। चलिए आगे देखते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, कह रहा है कि तीन है, तीन क्या है? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा, तीन क्या है, तीन क्या है, जवाब दीजिएगा अपने, तीन क्या है। तीन कह रहा है, इसमें तीन सही है गलत है, तो आपको पहले ही पता है, पहले सही विकल्प देख लेते हैं फिर गलत विकल्प अपने आप हमें पता चल जाएगा। तो इसमें क्या रहा है, तीन न तो भाज्य है न भाज्य है, अब इनके ऑपरेशन बाद में करेंगे, विकल्प बी के पास आते हैं। कह रहा है सबसे छोटी विषम, सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या, क्या यह बात सही है? सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या तीन है, क्या यह सही है? जी हाँ, यह सही है, क्योंकि हम जानते हैं कि जो अभाज्य संख्याएं होती हैं यहाँ से स्टार्ट होती हैं दो, तीन, दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह बढ़ती जाती है। तो हमें जानते हैं सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होती है, मैंने पढ़ाया है, दो एकमात्र सम अभाज्य संख्या होती है, और तीन सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या होती है। तीन से छोटी कोई सम विषम संख्या ही नहीं है जो अभाज्य हो, माने तीन सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या होती है, जबकि दो सबसे छोटी सम अभाज्य और एकमात्र दो है जो सम भी है और अभाज्य, इसलिए सही है। और क्या रहा पूर्ण संख्या, जी हाँ पूर्ण संख्या है, जीरो सहित गिनती संख्याओं को हम पूर्ण संख्या कहते हैं। क्या रहा है प्राकृतिक संख्या, जी हाँ गिनती संख्या को प्राकृतिक संख्या कह रहे हैं। अब प्रश्न में पूछा है कि गलत कथन बताना है, तो गलत कथन क्या होगा भैया जी इसका? ए, और जो गलत है वही सही है, जो गलत है वही सही है, क्योंकि यही क्या होगा सही, क्योंकि गलत कथन के बारे में पूछा है। इस प्रकार यह आपका प्रश्न नंबर 22 क्लियर हुआ या किसी को कोई दिक्कत आ रही है? जल्दी से आप अपने कमेंट लिखिए और हमें जवाब दीजिएगा कि हाँ आपको समझ में आया या नहीं। 22 का विकल्प ए होगा, ठीक है। कोई दिक्कत, किसी कोई समस्या नहीं ना? अगले पेज की तरफ बढ़ते हैं। इसकी स्क्रीनशॉट अपने पास सुरक्षित रखिएगा। E-Learning With Durgesh पर हमें सोशल मीडिया पे कहीं भी आप हमें ढूंढ सकते हैं E-Learning With Durgesh से। अच्छा हाँ हाँ, एक छोटा सा प्रश्न है कि क्वेश्चन नंबर 21 रह गया, माफी चाहते हैं हमने ध्यान नहीं दिया। तो भैया प्रश्न नंबर 21 को हम लोग देख लेते हैं, जल्दबाजी मैंने ध्यान नहीं दिया, कोई बात नहीं। प्रश्न नंबर 21 छूट गया, हाँ 22 हो गया था, 21 छूट गया। दो है, दो सबसे छोटी अभाज्य संख्या, जी हाँ मैंने बताया दो सबसे छोटी अभाज्य संख्या है, दो सबसे छोटी समभाज्य सम, दो सबसे छोटी सम संख्या है और सम अभाज्य संख्या है, सम अभाज्य संख्या है। इसमें कौन सा गलत है? याद रखिएगा कि सम अभाज्य संख्या, बताइए इसका क्या होगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस जवाब दीजिए जल्दी से। देखिएगा यहाँ पे जो प्रश्न होगा, मैं इसको थोड़ा सा मैं इसको इरेज कर लेता हूँ पहले, तो एक मिनट पहले मैं इसको साफ कर लर्निंग विद दुर्गेश को पहले मैं साफ कर लेता हूँ, तब मैं आपके प्रश्न का जवाब देता हूँ। पहले जगह साफ रहेगी तभी ना। एक मिनट रुकिएगा, ये गलती से छूट गया, उसके लिए माफी चाहते हैं भैया, गलती से प्रश्न छूट गया। तो प्रश्न नंबर 21 को आप लोग भी देख लीजिएगा, प्रश्न नंबर 21 को सभी लोग देख लें, सभी लोग 21 को देख लें। दो क्या होती है सबसे छोटी अभाज्य संख्या, सही बात। दो सबसे छोटी सम संख्या है, दो सबसे छोटी सम संख्या होती है, सही बात। फिर क्या रहा है सम अभाज्य संख्या, तो मैंने यहाँ पे बताया है कि दो एकमात्र सबसे छोटी संख्या होती है जो अभाज्य होती है, दो एकमात्र ऐसी संख्या है जो सम संख्या है। तो सबसे पहला विकल्प सही है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या सही बात, सबसे छोटी सम संख्या है, सम अभाज्य है, माने दो के अलावा कोई संख्या ही नहीं है जो सम भी हो और अभाज्य भी हो। लेकिन क्या गलत है? तो आइए हम गलत कथन को पहचानते हैं। इसका विकल्प डी गलत है, कह रहा है कि समभाज्य संख्या है, जी नहीं। आइए हम यहाँ से कुछ चीजें आपको पहले सिखा देते हैं। भाज्य संख्या किसे कहते हैं? गिन वे संख्याएं जो एक से कट जाएं और स्वयं से कट जाएं तथा किसी अन्य संख्या से कट जाएं, उन्हें भाज्य संख्या कहते हैं। जैसे चार, छः, आठ, नौ, दस, बारह, चौदह, पंद्रह, इस तरह ये भाज्य है। तो यहाँ पे जो प्रश्न पूछेगा, सबसे छोटा समभाज्य चार होता है, दो नहीं होता। सबसे छोटा विषम भाज्य नौ होता है। अब आते हैं वापस प्रश्न की तरफ। यहाँ पे जो समभाज्य संख्या चार होती है न कि दो होती है, तो ये गलत है, और जो गलत है वही सही है, क्योंकि इक्कीस का डी, क्योंकि यहाँ पे पूछा है गलत विकल्प का चयन करना आपको है। तो क्या आपको समझ में आ गया कि आपका 21 का डी होगा? क्यों होगा? अगर आपके मन में डाउट है तो आप दोबारा पूछिए, तिबारा पूछिए, चौबारा पूछिए, तब तक हम बताएंगे जब तक आपके कॉन्सेप्ट नीट क्लियर ना हो जाए। समझ में आ गया? तो यहाँ पे हमने देख लिया, दो के बारे में जान लिया, दो सबसे छोटी सम संख्या होती है, सही बात। दो सबसे छोटी अभाज्य संख्या, सही बात। दो एकमात्र है, ठीक है। आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। और आज आपका ये आज आपका चौथे दिन का क्लास है। और मैं उम्मीद करता हूं अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर सेक्शन के लिए पढ़ाते हैं, हम प्रश्न की सीरीज वही लाते हैं जो परीक्षा में हूबहू पूछा जाए, जो परीक्षा में पूछा जाता है और सारे डाउट क्लियर हो। अब बताइए एक एक प्रश्न के हम कितने डाउट बना रहे हैं और सभी डाउट को क्लियर कर रहे हैं। अगर आपको लग रहा है कि हम डाउट क्लियर कर रहे हैं, अपने सभी साथियों को बताइएगा E-Learning With Durgesh से जुड़ने के लिए। अगर आपको लग रहा है कि नहीं दुर्गेश सर सही कहते हैं, अगर आपको लग रहा है नहीं, जरा सा भी लगता है कि मैं सही हूं, तो आप E-Learning With Durgesh से जरूर जुड़िएगा। सभी जगह, चाहे किसी भी सोशल प्लेटफॉर्म पे आप रहेंगे, आप जुड़िएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, या डाउट क्लियर हो गया हो, अगले प्रश्न की तरह हम आगे चले। आप आदेश करें कि सर आगे बढ़िए, एक डाउट क्लियर हुआ तो हम आगे बढ़ेंगे। हमारा उद्देश्य सिलेक्शन है, हम बातें करने के लिए नहीं पढ़ाते, इसलिए माफी चाहते हैं। हम केवल केवल टॉपिक पे पढ़ाना चाहते हैं। लाइव क्लास है, बाद में देखें चाहे जब भी देखें, ये हमेशा आपके लिए लाइव रहेगी और हमेशा ये क्लास नहीं बनी रहेगी। ये मेरा आपसे वादा रहा। आज की क्लास पढ़ने के बाद मेरी पूरी गारंटी है, पूरे जीवन में आप कभी गलतियां नहीं करेंगे और आप कभी क्लास मेरी मिस नहीं करेंगे। इस बात का पूरा पूरा आपका भरोसा है। यहाँ पे आपको बताना है प्रश्न नंबर तेईस में से गलत प्रश्न का चयन करना है। तो जल्दी से बताइएगा निम्नलिखित में से प्रश्न नंबर तेईस को कौन सा कथन गलत है। मैंने कहा यह ऐसी डाउट क्लास है, डाउट क्लियरिंग क्लास, कि मैं एक भी डाउट आपके नहीं छोड़ूंगा। मेरा आपसे वादा रहा ये एक भी डाउट आपका नहीं छूटेगा। पांच और सात क्या है? ये कह रहा है ये सहभाज्य है। जल्दी बताइएगा ये क्या क्या है, इसे गलत बताना है। पांच और सात सहभाज्य है।
भाई जिनका सहभाज्य किसे कहते हैं, कमेंट करके बताइएगा। मैंने पढ़ाया, अगर मेरी क्लास आप रेगुलर देख रहे होंगे तो आप गलती नहीं करेंगे। अगर आपने पेड क्लास ज्वाइन किया, पैसे दे के पढ़ रहे हैं, आप फ्री के नहीं पढ़ रहे हैं, तो आपको एक भी डाउट नहीं रखना है, मेरी पूरी डाउट क्लियर करना है। देखिए भैया, जिन संख्याओं के एच सी एफ एक आते हैं, एच सी एफ वन होते हैं, उन्हें हम सहअभाज्य कहते हैं। जुड़वा भाज्य, ऐसे दो अभाज्य संख्याएं जिनके बीच में अंतर दो होता है उन्हें जुड़वा भाज्य ट्विन प्राइम कहते हैं। तो पांच और सात ट्विन प्राइम है, मैंने पढ़ाया था, उदाहरण भी दिया था, तो ट्विन प्राइम है। अब कहता है द्विअंतरी प्राथमिक संख्या, जी ये दो अंतरी है, माने दो अंतर वाली प्राथमिक संख्या। भैया पांच में जब तक दो नहीं जोड़ेंगे तब तक आएगी नहीं, तो पांच और सात क्या है, द्विअंतरी प्राथमिक संख्याएं हैं, माने ये भी सही है। माने जब सब सही है तो कोई गलत ही नहीं है, तो इसमें से कोई नहीं, इसका जो विकल्प होगा इसमें से कोई नहीं, क्योंकि गलत कथन ही पहचानना है, गलत कथन को ही पहचानना है, तो हो जाएगा none of these. Concept clear हुआ आपके? अगर क्लियर हो रहा है तो भैया शेयर कर दीजिएगा अपने सभी साथियों को, बताइएगा E-Learning With Durgesh से जुड़ने के लिए, अन्यथा ना बताइएगा। अगला प्रश्न आपका अगला है कि निम्न में से कौन सी संख्या पूर्ण संख्या नहीं है। देखिए यहाँ पे पूछा है कौन सी संख्या पूर्ण संख्या नहीं है, प्रश्न नंबर चौबीस। हम इसका जवाब नहीं देंगे, जवाब आप देंगे, कमेंट करके बताइए कौन संख्या पूर्ण संख्या नहीं है, जल्दी बताइए। देखिए आइए एक एक करके हम सारी बातों को स्पष्ट करेंगे, सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। जीरो पूर्ण संख्या क्यों है कि जीरो सहित गिनती की संख्याओं को, जैसे जीरो, एक, दो, तीन, चार, पांच, अनंत तक, ठीक है। सबसे छोटी पूर्ण संख्या जीरो माने जीरो सही है, एक भी क्या है पूर्ण संख्या है, सौ भी क्या है पूर्ण, लेकिन माइनस दो नहीं है, ये ऋण पूर्णांक है, और जो गलत है वही सही है, क्योंकि यहाँ पे नहीं पूछा है, यहाँ पे क्या पूछा है, नहीं पूछा है, इसलिए इसका विकल्प सी सही है, क्योंकि जो गलत है वही सही है। समझ में आया? कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ आपका? अगर हो गया होगा तो जल्दी से आप भी कमेंट करके हमें जवाब दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न नंबर 25, प्रश्न नंबर 25, 25 कह रहा है निम्न में से कौन सी संख्या पूर्णांक संख्या है। बताइए पूर्णांक संख्या कौन सी है? 25, जल्दी से बताइएगा। 25, 25 कौन सा पूर्णांक है?
भैया जी अब आप लोग गलती करेंगे और कहते हैं दुर्गेश सर सही नहीं पढ़ाते। बताइए, हमने कहा ना जितनी मैंने क्लास पढ़ाई, आप पेड क्लास के मेंबर है भैया, आप पैसे दे के पढ़ते हैं, पूरी वीडियो आपने देखी होगी। मैंने जब पढ़ाते समय मैं इतनी बेहतर व्याख्या कर देता हूं कि बाद में आपको दिक्कतों का सामना ही ना करना पड़े। अब उसे उठा के देखिए पहले तो सही। आइए हम देख दिखाते हैं आपको। ये क्या है? ये पाई है। ये क्या है? अपरिमेय है। क्या है? अपरिमेय है, माने ये तो गलत हो गया। माइनस एक बटे चार, ये क्या है? ये परिमेय है, क्योंकि वे संख्या है जिन्हें हम परिमेय है। और प्लस एक बटे चार, ये भी क्या है? परिमेय है। लेकिन यह क्या है? यह पूर्णांक है, क्योंकि संख्या रेखा पे मैंने पढ़ाया था जीरो सहित धन पूर्णांक और ऋण पूर्णांक को क्या कहते हैं? पूर्णांक कहते हैं। तो माइनस तीन क्या है? एक पूर्णांक है। माइनस तीन क्या है? एक पूर्णांक है। माइनस तीन क्या है? एक पूर्णांक है, इसलिए इसका सी सही होगा। क्योंकि आप पूछा निम्नलिखित में से कौन संख्या पूर्णांक संख्या है, तो सी इसका सही उत्तर होगा। सी इसका राइट विकल्प माइनस थ्री। समझ में आया? बताया सही हुआ? आप लोग बताइए, कमेंट करके बताइए। ठीक, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब अगला प्रश्न आपके लिए है प्रश्न नंबर 26। कह रहा पांच अंकों की बड़ी से बड़ी तथा छह अंकों की छोटी सी छोटी संख्या में अंतर क्या होगा? आप कमेंट करके बताएंगे या हम बताएं? पांच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या और छह अंकों की छोटी छोटी संख्या का अंतर डिफरेंस क्या होगा? बताइए। 26 बताइए। चलिए आप लोग के जवाब सही भी आ रहे हैं और गलत भी आ रहे हैं। आइए हम इसको हल करते हैं। पांच अंक की बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगी? यहाँ पे हम लोग देखते हैं पांच अंक की सबसे बड़ी से बड़ी संख्या लिखेंगे, छह अंक की सबसे छोटी संख्या, छह अंक की सबसे छोटी संख्या क्या होगी? एक, एक माने दो तीन चार पाँच, छह अंक की सबसे छोटी संख्या होगी। पांच अंक की सबसे बड़ी संख्या एक दो तीन चार पाँच, घटा देंगे, अंतर पूछा तो एक, इसका आंसर क्या होगा? एक। क्या होगा? एक होगा। अब घटा के देखिए, एक हुआ, ये ट्वेंटी सिक्स था ना, ठीक, तो यहाँ पे क्या होगा, एक होगा, एक इसका राइट है। भैया पांच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या, छह अंकों की छोटी छोटी संख्या का अंतर क्या होगा, एक होगा। ठीक, अब प्रश्न नंबर सत्ताईस, सत्ताईस कह रहा है निम्न में से कौन सी संख्या अभाज्य संख्या है। जल्दी से जवाब दीजिएगा, निम्न में से कौन सी संख्या अभाज्य संख्या है। आइए अब जानते हैं कैसे अभाज्य है। ये देखिए एक सौ उनहत्तर, ये तेरह गुणे तेरह का स्क्वायर है, इसका मतलब भाज्य है, तेरह से कट रहा है। एक सौ इक्कीस ग्यारह गुणे ग्यारह का वर्ग है, ग्यारह का स्क्वायर है, माने भाज्य है। उनचास सात गुणे सात माने सात से डिवाइड हो जाए, लेकिन तिरासी नहीं डिवाइड होगा, इसलिए ये तिरासी सही है। तिरासी क्या है, अभाज्य संख्या है, ये ये भाज्य है और पूर्ण वर्ग संख्या भी है। ये तीनों पूर्ण वर्ग भी हैं, ये पूर्ण वर्ग, ये पूर्ण वर्ग, ये पूर्ण वर्ग और ये अभाज्य। अब अगला प्रश्न है twenty number eight, twenty eight. ये प्रश्न हमने आपको पढ़ाते समय होमवर्क में दिया है। हमने पेड क्लास को इतना विधिवत पढ़ाया, फिर भी आप लोग गलती कर रहे हैं। अब बताइए twenty eight, twenty eight, twenty eight बताइए, एक से लेकर पचास तक के बीच में कुल कितनी अभाज्य संख्याएं होंगी? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा, बताइए। जी हाँ, सही जवाब है आपके। देखिए हमने प्रश्न दिया था, क्या क्या दिया था आप लोग को। हमने प्रश्न दिया था पहले एक से लेके पच्चीस तक के बीच में कुल कितना है, एक से लेके पच्चीस तक अभाज्य संख्या, अभाज्य अभाज्य संख्या एक से लेकर पच्चीस तक के बीच में कितनी है, बताइए जल्दी से। फिर एक से लेके पचास तक के बीच में, देखिए इसका होगा आंसर आपका एक से लेके पच्चीस तक के बीच में नौ है, एक से लेके पचास तक के बीच में पंद्रह है। ठीक, फिर अगला प्रश्न यहाँ पे हम लिख दे रहे हैं क्योंकि आपको हमेशा काम आएगा। एक से लेके सौ तक कुल अभाज्य संख्या कितने हैं, तो एक से लेके सौ तक कितने हैं तो वो भी मैं लिख दे रहा हूँ, वो है आपके पच्चीस। एक प्रश्न और बनता है आपका, वो भी मैं लिख दे रहा हूँ, वो आपको जवाब देना है। एक से लेके पचहत्तर तक, पचहत्तर तक कुल कितनी अभाज्य संख्याएं होंगी, यह आप जवाब कमेंट करके दीजिएगा E-Learning With Durgesh पर।
E-Learning With Durgesh पर बिना स्पेस दिए E-Learning With Durgesh पर, स्पेस मत दीजिएगा, E-Learning With Durgesh पर, ठीक है। और यहाँ से भी आपको रेफरल कोड यूज करेंगे E-Learning With Durgesh बिना स्पेस दिए और स्मॉल। इसके बाद इसके बाद एक बात और ध्यान रखिएगा आप लोग, यहाँ पे ये सारा हो गया और नौ हो गए, पच्चीस हो गए। अगर पूछा जाए भाज्य कितनी है तो याद रखिएगा यहाँ पे एक, एक की पॉइंट है, एक जो होता है न तो भाज्य होता है ना भाज्य, एक न तो भाज्य होता है ना अभाज्य। तो एक से लेकर पचहत्तर तक आप जवाब दीजिएगा। आते हैं प्रश्न की तरफ। तो प्रश्न ट्वेंटी नंबर एट को फिर देखते हैं, एक से लेकर पचास तक कुल कितनी अभाज्य संख्या है? तो एक से लेकर पचास तक में कुल पंद्रह अभाज्य संख्याएं हैं। कितनी अभाज्य संख्याएं हैं? कुल पंद्रह अभाज्य संख्याएं हैं। कितनी अभाज्य संख्याएं हैं? पंद्रह अभाज्य संख्याएं हैं। इसलिए ट्वेंटी एट का उत्तर ए हो गया। आगे बढ़े, अगर आपको समझ में आ गया हो तो बताइए। पेज नंबर आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन नंबर है, इसको हल करेगा ट्वेंटी नाइन को तो आप लोग ट्वेंटी नाइन का क्या होगा? यहाँ पर ट्वेंटी नाइन में है, यदि किसी संख्या के यदि किसी संख्या को वर्ग किया जाए तो इकाई के स्थान पर कौन सा अंक होगा? ये कमेंट करके आप जवाब दीजिएगा। उम्मीद करते हैं आप इसका जवाब जरूर दीजिएगा। यदि किसी भी संख्या के इकाई का अंक का वर्ग किया जाए तो कौन सा अंक होगा? याद रखिएगा, जब किसी भी संख्या के वर्ग करते हैं उसके इकाई के स्थान पर क्या आता है पता है आपको? किसी को पता हो बताइए। किसी भी संख्या के एक तो जीरो आता है, एक आता है, और क्या आता है? चार आता है, पांच आता है, छह आता है, नौ आता है। याद रखिएगा जीरो एक चार पाँच छः नौ आता है। जब किसी भी संख्या के हम वर्ग करते हैं तो उसके इकाई के स्थान पर यही नंबर हमें प्राप्त होता है। तो इसमें से कौन सा आपका विकल्प मिला? यहाँ पे मिला डी। इस प्रकार इसका उत्तर क्या होगा? डी इसका राइट आंसर होगा। इसको जानने के लिए छोटा सा हम लोग यूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आ, एक का स्क्वायर एक इकाई का अंक हो गया ना, दो का चार, चार भी है देख रहे हैं ना, तीन का स्क्वायर नौ, चार का सोलह, पाँच का पच्चीस, छः का स्क्वायर छत्तीस, सात का स्क्वायर उनचास में नौ, आठ का स्क्वायर चौंसठ माने चार इकाई का अंक, नौ का स्क्वायर माने इक्यासी माने एक, फिर दस का स्क्वायर माने सौ माने जीरो। तो हमने क्या क्या मिला देखिए, जीरो मिला, एक मिला, चार मिला, पाँच छः नौ, जीरो एक चार पाँच छः नौ। माने किसी भी संख्या का जब हम वर्ग करते हैं तो हमें इकाई के स्थान पर यही इतने नंबर मिलते हैं जो मैंने यहाँ पे दिया, जीरो एक चार पाँच छः नौ। ये नोट डाउन कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा, ये आपकी नोट्स भी एक बेहतर तैयार हो जाएगी। सोचिए डाउट भी क्लियर हो जाएगा, आपकी मैथमेटिक्स भी क्लियर हो जाएगी और साथ ही साथ आपके नोट्स एकदम बेहतरीन दर्जे की तैयार होगी। ठीक, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। क्या करते हैं हम लोग, अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न क्या है, थर्टी नंबर, प्रश्न नंबर तीस। तीस में क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है, इस बात को ध्यान दीजिएगा। असत्य पूछ रहा है, माने तीन कथन किसी प्रकार सत्य हैं, एक कथन असत्य है। असत्य कथन की जांच करिएगा। तो आप लोग कमेंट करके बताइए कि आज की क्लास आपको समझ में आ रही है, सही लग रही है, तो जल्दी बताइएगा तीस का क्या होगा। देखिएगा इसमें कह रहा है कि सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या एक होती है, क्या ये सही बात है? सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या एक होती है? जी हाँ, एक होती है, सही बात है। हमें, मुझे भी पता है कि सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या, क्योंकि गिनती की संख्याओं को प्राकृतिक संख्या कहते हैं। जैसे एक दो तीन चार पाँच छः डॉट डॉट अनंत तक, तो सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या एक होती है। कह रहा सबसे छोटी, सबसे बड़ी ऋणात्मक पूर्णांक संख्या एक होती है, माइनस एक। ये भी मैंने पढ़ाया है। जैसे जब हम जीरो के बाईं तरफ बढ़ते हैं, जैसे यहाँ पे हो गया माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, अनंत तक। तो सबसे बड़ी ऋण पूर्णांक माइनस एक और सबसे बड़ी ऋण पूर्णांक अनंत होती है। जैसे कोई बालक, कोई बालक है, जैसे है कोई माइनस तीन नंबर पाया और कोई माइनस पंद्रह नंबर पाया, ज़्यादा कौन पाया? माइनस तीन वाला ना। उसी प्रकार जो माइनस में छोटी होती है वास्तव में बड़ी होती है और जो माइनस में बड़ी दिखती है वास्तव में छोटी होती है। इस प्रकार मैंने पढ़ाया है पेट क्लास में आप लोग को। इसमें माने सबसे बड़ी ऋण पूर्णांक जो है, सबसे बड़ी जो ऋण पूर्णांक है वहाँ पे क्या दिया है, ऋण पूर्णांक जो है वो यहाँ पे माइनस एक सबसे बड़ी है, सबसे बड़ी अनंत। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है कि ऑनलाइन क्लास आपको कैसे मिल जाएगी, आप वहाँ पे देख लीजिएगा। हाँ, कैसे आपको मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में क्लिक करिएगा, आपको पूरा नीचे ब्यौरा आपको मिल जाएगा। फिर अगला है, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, पाई एक परिमेय संख्या है, पाई एक परिमेय संख्या है और यही गलत है क्योंकि हम जानते हैं पाई एक अपरिमेय संख्या है और यही कथन पूछा है। यहाँ पे देखिएगा पाई एक अपरिमेय संख्या है, जबकि इसके ठीक नीचे देखेंगे कह रहा है बाईस बटा सात एक परिमेय है, माने ये सही है, यह सही है और गलत पूछा है, यहाँ प्रश्न में गलत कथन पूछा है, इसलिए इसका विकल्प सी होगा। तीस का सी, पाई एक अपरिमेय है, पाई का मान परिमेय है, कुछ देर पहले भी हमने बताया था। जैसे पाई क्या है, अपरिमेय है, लेकिन पाई का सन्निकट मान बाईस बटा सात एक परिमेय है, ये अपरिमेय है और ये परिमेय है।
ठीक, अब प्रश्न नंबर आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ तक कोई डाउट आउट नहीं है ना आपके मन में भैया लोग? अगर किसी के मन में कोई डाउट आउट हो तो आप पहले पूछ लीजिएगा। मैं पूरी तरह से व्याख्या करके पढ़ा रहा हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ एक भी प्रश्न आपके नहीं छूटेंगे, क्योंकि आप पेड क्लास में पढ़ रहे हैं, क्लास ज्वाइन करके पढ़ रहे हैं, तो फिर भैया इसलिए हम चाहेंगे आपकी गलती हो, नहीं नहीं चाहेंगे हम। चलिए यहाँ पे हम लोग देखते हैं, यहाँ पे कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है। अब बताइए यहाँ पे सत्य कथन की हमें पहचान करनी है, तो सत्य कथन की चलिए पहचान करते हैं। कह रहा है प्रत्येक पूर्णांक संख्या एक परिमेय संख्या होती है, जरिए सही भी है और गलत भी है, लेकिन हम एग्जैक्ट परिमेय एग्जैक्ट टॉपिक की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, इसलिए यहाँ पे इन सभी बातों को हमें ध्यान में रखना होगा। ये तो सत्य है कि प्रत्येक पूर्णांक संख्या परिमेय संख्या हो सकती है, है नहीं हो सकती है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे एक बात विदित याद रखना होगा कि प्रत्येक पूर्णांक संख्या परिमेय संख्या हो सकती है, है। इसे दूर से कोई जा रहा है तो ये क्लियर है कि लड़का है कि लड़की नहीं पता, तो कह सकते हैं शायद लड़का है क्या, तो यहाँ पे सकता है और है में दोनों में अंतर है, यहाँ पे अभी कंफर्म नहीं होता, इसलिए ये तो नहीं है, क्लियर नहीं, मतलब एक का विकल्प जो है वो क्लियर पूरी तरह से नहीं है। विकल्प दो की तरफ आते हैं, प्रत्येक वास्तविक संख्या है, प्रत्येक वास्तविक संख्या एक परिमेय संख्या होती है, जी नहीं, ये भी कदाचित ऐसा नहीं है। माइनस तीन एक अपरिमेय है, जी नहीं, यह क्या है परिमेय, जी नहीं, यह एक अपरिमेय है। ये कह रहा है सोलह बटे पच्चीस एक अपरिमेय, जी हाँ, सोलह बटे एक सौ पच्चीस क्या है, एक अपरिमेय संख्या है, इसे तोड़कर बाहर नहीं निकाला जा सकता, इसलिए इसका उत्तर क्या है, डी इसका राइट आंसर है, डी इसका सही जवाब है। जी हाँ, डी इसका सही जवाब है। E-Learning With Durgesh. ठीक, बी क्या है, प्रत्येक वास्तविक संख्या परिमेय संख्या, क्योंकि परिमेय अपरिमेय के रूप को हम वास्तविक कहते हैं। ठीक है, प्रत्येक वास्तविक संख्या अपरिमेय भी तो होती है यार, परिमेय थोड़ी होगी। बी को मैं डिफाइन कर रहा हूँ, बी को ध्यान समझिएगा। कह रहा है अपरिमेय और परिमेय संख्या को मिलाकर वास्तविक होती है, माने जो वास्तविक होती है परिमेय भी होती है और अपरिमेय भी होती है। यहाँ पे कह रहा है कि एक परिमेय संख्या, जी नहीं, परिमेय भी हो सकती है और अपरिमेय भी हो सकती है, इसलिए बी गलत है, इसलिए सी गलत है। और यहाँ ए और डी में सबसे उपयुक्त उत्तर अगर देखा जाए ए और डी में तो हमें डी है, लेकिन अगर विकल्प कोई ए और डी दोनों दिया होता है तो बोथ ए और डी दोनों हो सकता था, ए और डी दोनों हो सकता था कंडीशन के ऊपर। तो बताइए आप लोग, यहाँ तक आपको समझ में आ गया है तो हम आगे बढ़े, बताइए जल्दी से, बताइए आप लोग को डाउट क्लियर है नहीं है? ठीक है, आगे बढ़े तब अगले प्रश्न की तरफ। चलिए अब आते हैं प्रश्न नंबर बत्तीस की तरफ। इसमें पूछ रहा है थर्टी टू में, में नौ के अंकित मान और स्थानीय मान का अंतर क्या होगा।
उम्मीद करता हूं आप कर ले जाएंगे। यहाँ पे नौ नौ यहाँ पे करेंगे, चौरानवे पैंसठ है ना, रुक जाइएगा। नौ का स्थानीय मान और जाति मान। नौ का स्थानीय मान देखिए, स्थानीय मान निकालना आसान है। यहाँ नौ है, नौ लिख दे, दाएं तरफ यह संख्या उतनी संख्या लिख दो, जाति मान वही संख्या है, तो नौ हजार में से नौ घटा दीजिए, कितना आएगा? नौ हजार में से नौ जाएगा कितना बचेगा? नौ हजार में से नौ जाएगा कितना बचेगा? यही होगा ना, नवासी इक्यानवे। इसलिए इसका विकल्प क्या होगा? ये इसका राइट आंसर होगा। कैसे होगा मैंने बता दिया कि नौ हजार में से नौ को घटा दीजिए, जो आएगा उत्तर। अगला प्रश्न है तैंतीस। तैंतीस में बताना है नौ के स्थानीय मानों का योगफल। नौ के स्थानीय मानों का योगफल, देखिए यहाँ पे नौ करेंगे, यहाँ पे एक नौ लिखेंगे, यहाँ पे तो हम लिख देते हैं, रुक जाइए, यहाँ पे नौ हो गया, तीन दो दो चार जीरो है ना, एक दो तीन चार जीरो प्लस, फिर इस नौ के बाद तीन अंक है तो नौ के बाद तीन जीरो, फिर प्लस नौ, ऐड करिए कितना होगा, जल्दी से ऐड करिए कितना होगा जी। इसको जब हम योग करेंगे तो हमें योगफल प्राप्त होगा निन्यानवे जीरो जीरो नौ, अर्थात इसका विकल्प क्या होगा? सी इसका सही आंसर। सी इसका क्या होगा? सही जवाब होगा। सी क्या होगा? इसका सही जवाब होगा। ठीक, सी इसका क्या होगा? सही जवाब होगा। क्लियर हुआ? बताइए, आगे बढ़े। अगला प्रश्न है आपका कि बयालीस सौ इकतालीस में चार के स्थानीय मानों का अंतर क्या होगा। अच्छा, ये बयालीस सौ नहीं, जीरो दशमलव होगा, ध्यान दीजिएगा, जीरो दशमलव चार दो चार एक। एक सेकंड रुकिएगा, जीरो और ऊपर लिख देते हैं जीरो दशमलव चार दो, रुक जाइए फिर से लिख रहे हैं, जीरो दशमलव चार दो चार एक के क्या करना है, स्थानीय मान का अंतर। इसमें चार के स्थानीय मानों का अंतर क्या होगा, जल्दी बताइए। चार के स्थानीय मानों का अंतर इसमें क्या होगा? चार का स्थानीय मान निकालेंगे, देखिए पहला जो चार होगा ये हो जाएगा जीरो दशमलव चार जीरो जीरो जीरो, इस, इसका चार का क्या होगा, जीरो दशमलव तीन अंक है तो एक दो अंक यहाँ पर हो जाएगा। अंतर पूछा, अंतर निकाल दीजिए, ये हो जाएगा यहाँ पे जीरो जीरो हो गया, दस में से चार गया दस क्योंकि दशमलव के बाद थी, जीरो हो गया, दस में चार गया छः, यहाँ बच्चा नौ हो गया, यहाँ हो जाएगा तीन, तो जीरो दशमलव तीन नौ छः जीरो, इसका उत्तर हो जाएगा जीरो दशमलव तीन नौ छः। क्या हो जाएगा? जीरो दशमलव तीन नौ छः, तीन नौ छः है जी हाँ। यहाँ पे विकल्प बी इसका राइट आंसर है, बी इसका राइट आंसर हुआ। बी क्या हुआ? राइट आंसर हुआ। आप एक बार मिला लीजिएगा, इसमें दशमलव वाली संख्या का पूछा है, दशमलव वाली संख्या, इसकी वैल्यू और इसकी, ठीक, एक बार मिला लीजिएगा। जिनकी गलत हुए हैं, जिन्होंने गलत विकल्प बताया है, वो एक बार इसका आंसर मैच करा लेंगे कि क्या मैंने सही सॉल्व किया है या नहीं, मैंने सही बताया है या नहीं, या बताने में कहीं कोई कमी तो नहीं रह गई क्या, ये बातें भी स्पष्ट करेंगे। अगला है आपका, अगली संख्या आपकी आती है थर्टी फाइव को हल करना है, ये भी हल हो गया ना, ये इसमें आते हैं। संख्या इतने का निकटतम सैकड़े में लिखो, इसको निकटतम सैकड़े में लिखो। सन्निकट मान को हमने नहीं पढ़ा था, लेकिन आज हम इस समय यहाँ पे हम सन्निकट मान पढ़ा दे रहे हैं। तो सन्निकट मान क्या होता है? हमेशा अगला सैकड़ा होता है, नियर अबाउट सैकड़ा की बात करते हैं, ठीक है। आइए इसको एक लाइन में पढ़ा भी देते हैं। तो यहाँ पे कहते हैं ना लगभग नियर अबाउट कितना है, लगभग नियर अबाउट कितना है। तो यहाँ पे अगर सैकड़े की बात करें तो सड़सठ हज़ार पाँच सौ तीन में, अगर यहाँ पे सड़सठ हज़ार पाँच सौ तीन की हम बात करें तो ध्यान से देखिएगा, किसी भी संख्या सन्निकट मान यहाँ पे सड़सठ हज़ार पाँच सौ तीन को सैकड़े में करना लगभग लगभग कितना होगा, ये सड़सठ हज़ार पाँच सौ लगभग में होगा, ठीक। सड़सठ हज़ार पाँच सौ इसका सन्निकट मान होगा। मैंने बताया है इकाई अंक के लिए अगर चार से कम इधर नहीं तो उधर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसका क्या होगा, यहाँ इसका जवाब जो होगा वो सड़सठ हज़ार पाँच सौ, इसलिए इसका विकल्प ए इसका राइट। एक बार आप इसे देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। जी प्रभा मिश्रा जी बहुत बहुत धन्यवाद, गुड आफ्टरनून। और सिक्स प्रश्न नंबर छत्तीस में, छत्तीस में बताना है एक से लेके सौ तक लिखने में नौ कितनी बार आता है। एक से लेकर सौ तक लिखने में नौ कितनी बार आता है। तो जल्दी से कमेंट करके आप बताइएगा कितनी बार आता है। इसके लिए बहुत आसान तरीका है, जो परीक्षा में आपको ओ एम आर सीट मिलेगी, याद रखिएगा, मजाक में मत मत लीजिएगा। जो ओ एम आर सीट मिलेगा, ओ एम आर सीट, उसी ओ एम आर सीट को ही गिन लीजिएगा, ठीक है। और ऑनलाइन अगर आपकी परीक्षा होगी थोड़ी सी दिक्कत होगी, लेकिन ऑनलाइन नहीं होगी, अगर ऑफलाइन होगी तो ओ एम आर सीट जो होती है उसमें नंबरिंग पड़ी होती है ना, क्वेश्चन नंबर, तो उसी में देख लीजिए नौ कितनी बार आता है, तो नौ आपको बीस बार मिलेगा।
नौ कितनी बार आपको मिलेगा? बीस बार मिलेगा। इसलिए इसका उत्तर क्या है? छत्तीस का डी राइट आंसर है। ठीक, एक छोटा सा प्रश्न हमारा भी आपसे है कि एक से लेकर सौ तक के बीच में जीरो कितनी बार आएगा? जीरो कितनी बार आएगा? वह जवाब आप कमेंट करके दीजिएगा। अगर यहाँ पे नौ की जगह जीरो होता तब क्या होता? एक से लेकर सौ तक के बीच में जीरो कितनी बार आएगा? एक से लेकर सौ तक के बीच में नहीं, एक से लेकर सौ तक में, एक से लेकर सौ तक के बीच में जीरो कितनी बार आएगा? सौ तक में, ठीक है, तक में बीच में अंतर हो जाता है, ठीक है, भाषा ही बदलेंगे, गणित में अंतर आ जाता है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं हम लोग। यहाँ से कोई दिक्कत कोई समस्या हो स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा। और welcome to learning with Durgesh, आपका स्वागत है सभी का। चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सैंतीस और पेज नंबर भी आ गया टेन, आपको दिख भी रहा होगा। इसमें बताना है पाई क्या है, तो कमेंट करके जवाब दीजिएगा पाई क्या है, पाई क्या है, जल्दी से जवाब दीजिएगा पाई क्या है, इसमें एग्जैक्ट आंसर क्या होगा। मैंने ये क्लास पढ़ाते समय विधिवत रूप से मैंने ये बताया था इस बात को। बाईस बटा सात ये है, ये है, ये है, क्या है जी नहीं, बाईस बटे सात के सन्निकट है। अगर यहाँ पे सन्निकट शब्द ना दिया होता तो विकल्प ए सही होता, लेकिन सन्निकट है, लगभग है, क्योंकि हम जानते हैं किसी भी वृत्त के परिधि और व्यास का जो अनुपात होता है वह बाईस अनुपात सात होता है, जिसे ग्रीक भाषा के पाई से निरूपित करते हैं, जिसका सन्निकट मान क्या होता है, बाईस बटे सात होता है। ठीक है, क्या होता है इसका सन्निकट मान बाईस बटे सात होता है, इसलिए इसका उत्तर क्या होगा। मैंने कहा ना ये डाउट क्लियरिंग क्लास है, यहाँ पे केवल डाउट हम आपके क्लियर कर रहे हैं और सोचने वाली बात है कि कितनी बेहतर तरीके से आपके सारे डाउट क्लियर हो जा रहे हैं। ये आश्चर्य की बात भी है और काबिले तारीफ भी है आपके लिए, हमारे लिए नहीं। ठीक है, अगला है चौबीस के गुणनखंडों की संख्या क्या होगी। चौबीस के सभी गुणनखंडों की संख्या क्या होगी। आइए इसके बारे में हम लोग सवाल लगाकर जानते हैं और आप उस रूल को लिख लीजिएगा, देख लीजिएगा। खासकर ये टेट की परीक्षाओं में ज़्यादा पूछे जाते हैं जी, चाहे सी टेट हो, चाहे स्टेट टेट हो, चाहे SUPERTET हो, चाहे अन्य किसी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, इस छोटे-छोटे सवाल ऐसे हैं जो आपको परेशान कर सकते हैं। आइए चौबीस के गुणनखंडों की संख्या निकालने का ट्रिक जानते हैं। जैसे यहाँ पे किसी भी संख्या के गुणनखंडों की संख्या निकालनी है तो पहले हम चौबीस का निकालते हैं, तो यहाँ पे क्या करेंगे, चौबीस लिख देते हैं। चौबीस का पहले गुणनखंड करेंगे, यहाँ पे पहले आप लोग गुणनखंड करेंगे चौबीस का।
ठीक, तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे मुझे याद है जैसे कि दो दूना चार दूना आठ तीन चौबीस, संख्या पूछा तब योग पूछता दूसरा नियम। इसको क्या करेंगे, इसको शॉर्ट में लिखेंगे, इसे लिख सकते हैं दो घाते तीन प्लस तीन घाते, क्या लिखा जा सकता है? कमेंट करके बताइए, क्या इसे लिखा जा सकता है? अगर लिखा जा सकता है तो गुणनखंडों की संख्या पूछा है, तो हम यहाँ क्या करेंगे, दो घाते तीन, तीन घाते एक है, तो यहाँ पे हम जितनी भी घात दे है घात में एक जोड़ देंगे, थ्री प्लस वन, फिर गुणा निकालेंगे, अगले में क्या है, जितनी घात दिया उसमें एक घात जोड़ देंगे, हमेशा एक ही ऐड करेंगे, ज्यादा नहीं, एक ऐड करेंगे, तो हो जाएगा चार गुणे दो आठ, तो इनके गुणनखंडों की संख्या क्या होगी, आठ, माने चौबीस तक के गुणनखंड, चौबीस के सभी गुणनखंडों की संख्या कितनी है, आठ है। तो यहाँ पे विकल्प में देखिए कहीं आठ मिला, जी हाँ आठ तो हमें दिख गया, आपको दिखा, आपको आठ दिखा, कौन से विकल्प में है आठ? प्रश्न नंबर अड़तीस में कौन सा विकल्प है, ए, ये आपको मिल गया, आठ हो गया। ठीक, अब अगला प्रश्न है थर्टी नाइन, थर्टी नाइन को भी हमने पढ़ाया है और आज इस तरह के प्रश्न को मैंने बताया था, तीन सेकंड में हल कर सकते हैं। आइए इसकी ट्रिक पढ़ते हैं और ट्रिक पढ़ने के बाद जानते हैं क्या जो मैं कह रहा हूं ये सच्चाई है या नहीं। इस तरह के प्रश्न को मात्र तीन सेकंड में हल करेंगे, within three second to solve this type question, माने थ्री सेकेंड। ये छोटी मुंह बड़ी बात नहीं है, ये सच्चाई है। अगर आपको ये बेहतर लगेगा तो आज की क्लास तो सभी को बताइएगा, E-Learning With Durgesh को नहीं तो मत बताइएगा, ठीक है। आइए इसको भी हल करके हम लोग देखते हैं। जैसे कोई भी संख्या दे दिया जाए, जैसे यहाँ पे दे दिया जाए बयालीस प्लस तीन बटा दस प्लस चार बटा सौ प्लस पाँच बटा एक हजार प्लस नौ बटा दस हजार, इस तरह के प्रश्न है तो क्या करेंगे, ध्यान से देखिएगा, क्या इसमें लड्डू क्रम से बढ़ रहा है? लड्डू का मतलब एक लड्डू, दो किलो लड्डू, तीन किलो लड्डू, चार किलो। अगर इस तरह का प्रश्न है तो आपको मुश्किल से तीन सेकंड तो मैं ज्यादा बता दिया, यह हो जाएगा बयालीस दशमलव तीन चार पाँच नौ उत्तर। बस वो आंसर, सोचिए ये उत्तर है आपका, डायरेक्ट कुछ नहीं किया, बयालीस दशमलव तीन चार पांच नौ क्रम से रख दीजिए। आ गया समझ में? एक आध क्वेश्चन और ले इसमें आ गया, एक प्रश्न और लेते हैं तब आपसे। चलिए देखिए यहाँ पे तेईस प्लस सात बटे दस नौ बटे सौ छह बटे एक हजार का योगफल क्या होगा? तीन सेकंड में आपको उत्तर बताना है, तीन सेकंड से ज्यादा समय नहीं लेना है। तीन सेकंड बहुत ज्यादा मैं बता दिया, एक सेकंड में आपको उत्तर आएगा, एक सेकंड में। तीन सेकंड में आपके गणित को उत्तर आ जाने चाहिए, तीन सेकंड से ज्यादा आपका सवाल में नहीं लगना चाहिए।
जल्दी से बताइए। बस तीन सेकंड बहुत ज्यादा आपका है, कुछ नहीं करना है। यहाँ पे क्या करना है, तेईस दशमलव सात नौ छह, बस उत्तर, बस कॉन्सेप्ट क्लियर। और का क्वेश्चन करा दें, एक आध क्वेश्चन और करा देते हैं आपको ताकि आपके और डाउट क्लियर हो जाए। यहाँ तक दिक्कत नहीं है ना, एक आध क्वेश्चन और ले लेते हैं, थोड़ा सा टफ में लेते हैं। जैसे यहाँ पे अगर किसी ने कह दिया कि सर अगर ऐसे दे दिया जाए, ऐसे दे दिया जाए, समझ में आ रहा है आप लोग को ना, जैसे दे दिया जाए चार सौ चौबीस प्लस तीन बटा सौ प्लस पाँच बटा एक हजार प्लस नौ बटा इतना दे दिया जाए, कहेंगे सर इसका उत्तर क्या होगा मात्र तीन सेकंड में। तो क्या पॉसिबल है इतने बड़े सवाल को तीन सेकंड में हल करना? क्या इतने बड़े सवाल को तीन सेकंड में हल करना पॉसिबल है? जी ऑफ कोर्स पॉसिबल है। तीन सेकंड तो बहुत ज्यादा। देखिए यहाँ पे लिखेंगे पहले हम चार सौ चौबीस, क्या लिखेंगे चार सौ चौबीस दशमलव, एक अंक पे दशमलव है, एक अंक पे दशमलव कहीं नहीं है, तो ये दो अंक पे है, तो तीन को दो अंक पे लिखना है, तो एक क्या लिखेंगे जीरो तीन। यहाँ पे क्या है पांच, पांच के नीचे कितना किलो लड्डू है, एक किलो लड्डू, दो तीन लड्डू है, तीन अंक पे पांच लिखना है, दो अंक पहले से है, पांच लिख दिया। यहाँ पे नौ लिखना है, लड्डू कितनी है, एक लड्डू, दो लड्डू, तीन लड्डू, चार लड्डू, पांच, पांच अंक पर लिखना, तीन अंक है, एक लड्डू चढ़ा के तब लिखेंगे नौ। आपका उत्तर, आपका आंसर विद इन थ्री सेकेंड। कितना लगा, तीन सेकंड का समय लगा आपका, तीन सेकंड। समझ में आया आप लोग को? नहीं आया भैया, आप लोग पैसे देके पढ़ रहे हैं, आपको सिलेक्शन के लिए पढ़ना है, नॉलेज के लिए पढ़ना है, आपको इसलिए नहीं पढ़ना टाइम पास करना है। हम टाइम पास के लिए ना पढ़ते हैं ना पढ़ाते हैं। मेरा एक मोटो है आपको सिलेक्शन दिलाना, उसके लिए हम हर स्तर तक जाएंगे ताकि आपको सिलेक्शन मिले। बस मेरा पहला टारगेट आपको सिलेक्शन दिलाना। आगे बढ़े, एक आध क्वेश्चन और लेते हैं, थोड़ा सा टफ करते हैं और थोड़ा सा प्रश्न को और टफ करें। जैसे देखते हैं सैंतीस प्लस अड़तालीस बटे सौ प्लस छत्तीस बटे एक दो तीन चार पाँच छः, ये जीरो है। ठीक, इसको हल करना है और मैंने कह के रखा है कि तीन सेकंड से ज्यादा समय नहीं लेना है, तो भैया तीन सेकंड समय लेना है, बाप रे बाप ये पता नहीं होगा, कुछ नहीं करना, लिखेंगे सैंतीस, तुरंत लिखेंगे सैंतीस, जो भी संख्या रहेगी सैंतीस। ये दो अंक पे देखिए नीचे दो जीरो है, दो अंक पे दशमलव लगेगा, दो अंक पहले से चार आठ लिख दिया। अब यहाँ पे दो अंक है, लड्डू कितनी है, दो दो चार पांच लड्डू है, मैंने पांच अंक पे लिखना है, दो अंक है, तो एक दो अंक हो गया, तीसरा अंक यहाँ पे ले लिए तीन छह, उत्तर लीजिए। कुछ नहीं करना है, न जोड़ना है, न एलसीएम निकालना है, न एचसीएफ निकालना है, कुछ भी नहीं करना है, आपको तुरंत उत्तर बताना है।
इस तरह के सभी प्रश्न को आप हल कर लीजिएगा और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह टॉपिक समझ में आ गई होगी। आ गई है तो कमेंट करिए, हम आगे बढ़े, नहीं आई है तो मैं दोबारा आपको बताऊं। हाँ जी, E-Learning With Durgesh आप हमें कहीं भी ढूंढ सकते हैं, हमें पा जाएंगे। E-Learning With Durgesh पे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, जहाँ पे ऑनलाइन_क्लास आपको आसानी से उपलब्ध हो जाएगी। E-Learning With Durgesh पे कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं है ना? चलिए अब हम आते हैं अब आपके सवाल को। अब जल्दी से बताइएगा 39 का उत्तर क्या होगा। मैं उम्मीद करता हूं अब तो आप जवाब तुरंत बता देंगे। जल्दी से जवाब दीजिएगा क्या होगा। भैया दो के बाद जीरो क्रम से बढ़ रहा, पहले एक लड्डू बढ़ा, फिर दो लड्डू बढ़ा, फिर तीन लड्डू बढ़ा, तो दो दशमलव एक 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 माने उत्तर, माने इसका उत्तर क्या होगा, यह इसका राइट आंसर। ठीक है, क्लियर। आगे बढ़े अगले पेज पे, पेज नंबर दस तक हुआ है, एक मिनट रुकिएगा, पेज ऐड कर ले पहले। ठीक है, प्रश्न नंबर फोर्टी, प्रश्न नंबर चालीस आपको बताना है, जवाब दीजिएगा क्या होगा। चार बटे छह तथा छह बटे सात के बीच एक परिमेय संख्या है, तो जल्दी से उस परिमेय संख्या को बताइए, जल्दी से बताइए आप लोग, बताइए क्या होगा। हाँ चलिए देखते हैं। यहाँ पे एक परिमेय संख्या निकालने के लिए एक रूल हमने पढ़ाया आप लोग को कि a प्लस बी में बटे टू कर देंगे, मान इन दोनों का योग करते हैं, पाँच बटे छः, छः बटे सात है ना, रुक जाइए, पाँच बटे छः और छः बटे सात, पाँच बटे छः और छः बटे सात, तो इसमें क्या करेंगे, दोनों का योग करेंगे। आ, कैसे करेंगे, ये हो जाएगा पाँच, ये हो जाएगा हमारा पाँच बटे छः प्लस छः बटे सात पूरे के बटे दो, इनका एलसीएम लेंगे, नीचे हो जाएगा फोर्टी टू बयालीस, छः सत्ते बयालीस, तो पाँच छः का भाग देंगे बयालीस में, जितनी बार जाएगा ऊपर गुणा करेंगे तो छः सत्ते बयालीस माने सात हो जाएगा, पाँच सत्ते पैंतीस, ठीक, फिर प्लस यहाँ पे सात छः बयालीस तो गुणे छः माने छत्तीस पूरे का बटा दो, तो ये हो जाएगा ऊपर पैंतीस बटे छत्तीस, ये हो जाएगा आपका इकहत्तर, पैंतीस और छत्तीस इकहत्तर बटे बयालीस पूरे का बटा टू, तो ये बयालीस नीचे चला गया, मैंने पढ़ाया कैसे आ जाएगा, पेड क्लास में मैंने पढ़ाया इकहत्तर गुणे बयालीस गुणे दो माने इकहत्तर बटे चौरासी, क्या हो जाएगा? इकहत्तर बटे चौरासी। देखिए है, जी हाँ है। बताइए समझ में आया? इकहत्तर बटे चौरासी कहाँ से आया? इकहत्तर बटे चौरासी कहाँ से आया? क्लियर हुआ आपका? इकहत्तर बटे चौरासी कहाँ से आया? क्लियर। इसका मतलब इसका विकल्प क्या है आपका? इकहत्तर बटे चौरासी कौन सा विकल्प होगा आपका? डी विकल्प सही। समझ में आ गया? जल्दी से बताइए क्या होगा अगले प्रश्न का। प्रश्न नंबर इकतालीस, एक से ले सौ से लेकर एक सौ दस तक, सौ से एक सौ दस तक कितने जुड़वा अभाज्य हैं? कितने जुड़वा अभाज्य हैं? कौन कौन बताइएगा। देखिए इसमें होगा टेन प्राइम नंबर एक सौ एक और एक सौ तीन, फिर क्या होगा एक सौ सात और एक सौ नौ। तो कितने हो गए? एक पेयर इसका, एक पेयर इसका, तो कुल हो गया दोनों मिलाकर टू पेयर हो गया। ठीक, कितने पेयर हो गए? टू पेयर हो गए, दो जोड़े हो गए। समझ में आया? ये जवाब दीजिए कमेंट करके। समझ में आ गया? समझ में आया आप लोग को? मालिक नहीं समझ में आया? देखिए ट्विन प्राइम नंबर क्या होता है? प्राइम नंबर तो आपको पता ही होगा। तो एक होगा 101 से लेकर 103, एक एक जोड़ा बना, और दूसरा जोड़ा बनेगा 107 से 109। और पूछा ये परीक्षा में आपके या इसमें कि कौन सा जोड़ा जुड़वा भाज का है, तो जुड़वा भाज का एक जोड़ा ही हो गया। ये कितने जोड़े हो गए? दो जोड़े आपके ऑप्शन में है। आपके सामने प्रश्न नंबर बयालीस दिया है, कह रहा है कि निम्नलिखित में कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे तीन संख्याएं दिया है और पूछ रहा है कि तीन से विभाजित हैं, चार से विभाजित हैं, नौ से विभाजित है। अब बताइए इसके बारे में जवाब दीजिएगा, विभाजित है या नहीं। आइए इनकी विभाज्यता के नियम के बारे में भी जांच करते हैं, इनका भी थोड़ा थोड़ा ऑपरेशन करते हैं, क्योंकि इसके बाद भी आपका प्रश्न होगा ना। हाँ, यहाँ पे कई प्रश्न दिया है इसके बाद, बताइए कैसे निकालेंगे, जल्दी से बताइए आप लोग। देखिए अब आते हैं तीन से विभाज्यता का नियम हम लोग जानने का प्रयास करते हैं कि तीन से विभाज्यता का नियम क्या है। जब किसी भी दी गई संख्या के अंकों का योग तीन से विभाजित हो जाती है, संख्या तीन से कट जाएगी। जैसे चार दो छः, चार दो छः और नौ, पंद्रह आठ, पंद्रह और आठ, पंद्रह आठ, तेईस चार सत्ताईस माने तीन से कट जाएगी, यह नंबर तीन से कट जाएगी। इसको भी चेक करें, तीन से कट जाएगी। छः दो आठ, छः दो आठ सात पंद्रह और पंद्रह बारह सत्ताईस, ये भी तीन से कट जाएगी। फिर ये कह रहा है कि आठ दो दस पाँच पंद्रह, पंद्रह आठ तेईस चार सत्ताईस तीन से कटेगी, माने ये तीन से विभाजित होगी। ठीक, आगे चेक करते हैं आप। अब चेक करते हैं चार से। चार से कटने के लिए यदि इकाई और दहाई से बनने वाली संख्या चार से कटती है या इकाई और दहाई के स्थान पर जीरो जीरो आते हैं तो संख्या चार से कट जाएगी। हमने देखा इसके स्थान पर जीरो जीरो, इसके स्थान पर जीरो जीरो, चौरासी है चौरासी, ये कट जाएगी चार से, ये भी कट जाएगी। नौ से विभाज्यता का नियम, किसी भी दिए गए संख्या के अंकों का कुल योग यदि नौ से कट जाता है तो दी गई संख्या भी नौ से कट जाएगी। जैसे पहला अगर देखें तो ये दिया है दो प्लस चार प्लस नौ प्लस आठ प्लस चार, माने इनका योग क्या होगा, चार दो छः नौ छः पंद्रह, पंद्रह आठ तेईस चार सत्ताईस, माने सत्ताईस हुआ, नौ से कट जाएगा, माने यह नौ से कट जाएगा। ये भी चेक करते हैं, ये भी सत्ताईस आता क्या, छः दो आठ सात पंद्रह, पंद्रह और बारह सत्ताईस, ये भी कट जाएगा नौ से। फिर आठ दो दस पाँच पंद्रह, पंद्रह आठ तेईस चार ये भी कट जाएगा, मतलब ये संख्या नौ से भी कट जाएगी। माने दी गई संख्या एक से फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों से विभाजित होगी। जब तीनों से होगी, सवाल क्या है इसका, तीनों माने यहाँ पे इसका विकल्प ए होगा। कथन क्या सत्य होगा, ए इसका कथन सत्य होगा, माने फर्स्ट सेकंड थर्ड। माने दी गई संख्या किससे किससे विभाजित हो रही थी, दी गई संख्या तीन से भी चार से भी नौ से भी विभाजित हो रही थी। ठीक है, तीन चार नौ से विभाजित हो रही थी। समझ में आया आप लोग को, बताइए। चार का नियम मैंने बता दिया, इसका इकाई दहाई में क्या होता है, या तो चार से कट जाए, इकाई दहाई के स्थान पर जीरो जीरो हो। अगले पेज की तरफ बढ़े। अगला है प्रश्न नंबर तिरालीस फोर्टी थ्री, इसके बारे में बताइए, हल करिए। क्या होगा, कहना है कि प्राकृतिक संख्या के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे तीन कूट दिया गया है, क्या रहा है बताइए, फोर्टी थ्री क्या होगा तब हम बताएं। न्यूनतम संख्या होती है, यहाँ पे कह रहा है कि न्यूनतम संख्या होती है, अधिकतम संख्या होती है, दो प्राकृतिक संख्याओं के बीच हमेशा एक प्राकृतिक संख्या होती है। बताइए कौन सा सही है, कोई नहीं, सिर्फ एक तथा एक तथा दो, एक तथा तीन, क्या होगा बताइए कमेंट करके आप लोग भाई साहब। भैया जैसे अगर प्राकृतिक संख्या बात करें तो मैं पहले लिख देता हूँ, प्राकृतिक संख्या कहते किसे हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, डॉट डॉट डॉट। क्या रहा पहला कि न्यूनतम संख्या होती है, इसमें पता नहीं न्यूनतम क्या है, सबसे छोटी क्या था तब एक होता, न्यूनतम माने ये कौन कहा, ये तो हो ही नहीं सकता, माने विकल्प ए इसका फर्स्ट गलत। सेकंड क्या रहा अधिकतम संख्या, अधिकतम तो अनंत होती है, ये भी गलत। फिर क्या रहा दो प्राकृतिक संख्याओं के बीच, अब भैया दो प्राकृतिक संख्या कौन सी पता नहीं, कौन सी प्राकृतिक संख्या, ये भी गलत। इसका मतलब इसमें से कोई नहीं, अर्थात इसका विकल्प ए सही है। ए क्या होगा, सही है। ठीक, क्लियर, कोई दिक्कत किसी को? लगभग आपके दो घंटे लाइव क्लास चलेगी, अभी तो लगभग डेढ़ घंटे ही चलेगी और क्लास आगे चलेगी। अब अगला प्रश्न आपका है जिसका आपको जवाब देना ही देना है, वो है 44, पाँच का व्युत्क्रम गुणज क्या होगा। हमने पढ़ाया है और उम्मीद करते हैं जब आप पढ़े हैं तो गलती नहीं करेंगे, तो जल्दी से बताइए आप लोग क्या होगा, बताइए क्या होगा। हाँ, इसका क्या होगा, पांच का व्युत्क्रम गुणज है। देखिए किसी भी संख्या का व्युत्क्रम गुणज के निकालने के लिए उनका गुणनफल हमेशा एक होना चाहिए। तो पाँच में अगर एक बटे पाँच से गुणा कर देंगे तो इसका गुणनफल क्या होगा, ये, इसलिए पाँच का व्युत्क्रम गुणज क्या होगा, एक बटे पाँच होगा। समझ में आ गया आप लोग को? समझ में आया? किसी की कोई डाउट, किसी कोई समस्या हो तो पूछ ले, कोई डाउट, कोई समस्या, कोई दिक्कत नहीं है? आगे बढ़े, इसकी आप रख लीजिएगा। अगला प्रश्न है फोर्टी फाइव। तो फोर्टी फाइव के बारे में बताइए। ये संख्या को थोड़ा सा हमें हल करके समझाना पड़ेगा। ये प्रश्न है क्या कि दस घाते एन माइनस वन ग्यारह से विभाज्य है, यदि एन ग्यारह गुणज हो, एन के मान सम हो, एन के सभी मान के लिए, एन के विषम मान के लिए क्या होगा, जल्दी से बताइएगा, बताइए क्या होगा, क्या होगा।
इसका एक ट्रिक है, लिख लीजिएगा, इसका ट्रिक लिख लीजिएगा। ट्रिक क्या है, जब यन सम हो, लिखिएगा, जब यन सम हो, जब यन क्या हो, सम हो, जब यन क्या हो, सम हो, जब यन क्या हो, सम हो, तब हमेशा दस घाते यन, दस घाते यन माइनस वन सदैव ग्यारह से विभाज्य होता है। लिख लीजिएगा। जैसे अगर यहाँ पे देख लिया जाए, अगर यहाँ पे हम दो लेते हैं, दो माने यहाँ पे हो जाएगा आपका दस घाते दो माइनस वन करेंगे तो क्या हो जाएगा, सौ माइनस एक बराबर निन्यानवे, ये क्या होगा, ग्यारह से विभाज्य। चार करेंगे तो भी होगा, ठीक है, चार करेंगे तो भी हो जाएगा, ठीक। इसलिए इसका उत्तर क्या होगा, यन के सभी मान के लिए, यन के सम मान के लिए, यन के सम मान के लिए। क्लियर हुआ? अगर तीन कर देंगे तो नहीं होगा, नौ सौ निन्यानवे जाएगा। इसका उत्तर क्या होगा? अच्छा, कोई करे यन के सभी मान के लिए, यन का सभी मान नहीं होगा, मैं दिखा देता हूँ कैसे नहीं होगा। एक मिनट रुकिएगा। यहाँ पे जैसे हमने लिया, एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे दस घाते एक माइनस लिया तो क्या हो जाएगा, नौ, दस घाते दो लिया माइनस एक किया तो निन्यानवे, फिर हमने लिया दस घाते तीन माइनस एक माने एक हज़ार में से गया नौ सौ निन्यानवे, फिर दस घाते चार माइनस एक लिया तो ये चार बार, फिर दस घाते पाँच माइनस एक लिया तो पाँच बार। ठीक, अब देखते हैं कौन कौन ग्यारह से विभाज्य है। अगर ग्यारह से विभाज्यता चेक करना है तो देखिएगा, यह ग्यारह से विभाज्य नहीं है, यह यह ग्यारह से भाज्य है, यह ग्यारह से विभाज्य नहीं है, यह क्या है, ग्यारह से विभाज्य है, यह ग्यारह से विभाज्य नहीं है। ठीक, तो कहाँ मिला हमें, तो हमें यहाँ पे मिला कि ये सम पे, ये भी सम पे। ठीक, तो हमने क्या देखा, जब दस घात यन कोई सम संख्या हो माइनस एक हो तो सदैव क्या होगी, वो ग्यारह से विभाज्य होगा। यही हम लोगों ने सीखा, यहाँ पे हम लोगों ने क्या सीखा, इसलिए इसका विकल्प क्या होगा, सी इसका राइट आंसर होगा। समझ में आ गया आपको, किसी को दिक्कत? ठीक, सी इसका राइट आंसर। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, जीरो से पचास तक कुल कितनी अभाज्य संख्या। अभी कुछ देर पहले हमने इस प्रश्न को हल करके बताया है और हमने पेड क्लास में भी पढ़ाया है। तो पेड क्लास में अगर आपने पढ़ा है तो आप भली भांति रूप से जानते हैं, तो आप इसका उत्तर जरूर देंगे।
बताइए क्या होगा, क्या होगा? जी हाँ, बी इसका राइट आंसर है, पंद्रह इसका सही होगा। जीरो से लेकर पचास, एक से लेकर पचास तक के बीच में कुल अभाज्य संख्या पंद्रह होती है। फिर कह रहा है कि करणी में दो कौन सी संख्या है, धन पूर्णांक, पूर्णांक, परिमेय, अपरिमेय। जल्दी से कमेंट करके बताइएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन बताइए आप लोग जल्दी से, फोर्टी सेवन क्या होगा? सीधी सी बात है यार, करणी में टू कौन सी संख्या मैंने पढ़ाया है आप लोग को। धन पूर्णांक नहीं है, पूर्णांक नहीं है, परिमेय, परिमेय नहीं है क्योंकि पी बटा क्यू के रूप में नहीं ले सकते, ये अपरिमेय संख्या है। ये क्या है? अपरिमेय संख्या है। क्या संख्या है? अपरिमेय संख्या है। अब आगे यहाँ पूछ रहा है किन्हीं दो क्रमागत, किन्हीं दो क्रमागत पूर्णांकों के वर्गों के बीच के अंतर के बराबर होता है। जल्दी से बताइए इसका क्या होगा। किन्हीं दो क्रमागत पूर्णांकों के वर्गों के बीच का अंतर किसके बराबर होता है? जल्दी से जवाब दीजिएगा, किसके बराबर होता है? दो क्रमागत पूर्णांकों के वर्गों के बीच का अंतर बताइए कैसे निकलेगा। आइए देखते हैं इसके प्रश्न को, थोड़ा सा लॉजिकली है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है। इसका एक ट्रिक है, वो अगर ट्रिक आप लिखना चाहें तो लिख लीजिएगा। ये इसका होता है, यदि ए वन का स्क्वायर माइनस ए टू का स्क्वायर, रुक जाइए दूसरे कलर पेन से लिखे ताकि मिक्स नहीं हो जाए। अगर यहाँ पर लिखे ए वन का स्क्वायर माइनस ए टू का स्क्वायर बराबर A one plus A two होता है। मैंने अगर दोनों के वर्गों का योग करते हैं सदा उनके योगफल के वर्गों के अंतर निकालते हैं उनके योगफल के बराबर होता है। इसलिए इसका क्या होगा, इसका विकल्प ए सही होता। लेकिन इसको हम लोग हल करके जानेंगे। इसकी ट्रिक हो गई, इसके नियम को भी जानते हैं। जैसे कैसे जानते हैं, आइए ध्यान से देखते हैं। जैसे यहाँ पे दे दिया जाए दो का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर बराबर क्या होगा, दो प्लस एक के बराबर होगा। क्या आएगा, दो प्लस एक के बराबर होगा ना। कैसे होगा देखिए, चार माइनस एक बराबर तीन माने दो प्लस एक हुआ। यहाँ पे देखिएगा तीन का स्क्वायर माइनस दो का स्क्वायर क्या हो जाएगा, नौ माइनस चार क्या हो गया पाँच, इनका योग देखिए तीन दो पाँच हुआ। यहाँ पे देखिएगा पाँच का स्क्वायर माइनस चार का स्क्वायर तो पाँच पच्चे पच्चीस माइनस सोलह बराबर नौ, और इनका योग देखिएगा पाँच प्लस चार नौ हुआ। फिर किसी का देख लीजिएगा जैसे छः का स्क्वायर माइनस पाँच का स्क्वायर तो छत्तीस माइनस पच्चीस बराबर ग्यारह, फिर देखिएगा ग्यारह, फिर छः प्लस पाँच, ग्यारह आया। इस प्रकार हम लोगों ने देखा ठीक कि ये दोनों का वर्ग किसी भी दो क्रमांक संख्याओं के वर्गों का अंतर उनके योग के बराबर होता है। इसलिए इस, प्रकार, इस प्रकार प्रश्न का उत्तर क्या होगा फोर्टी एट का? इस प्रकार फोर्टी एट का उत्तर क्या होगा जल्दी से कमेंट करके बताइए। आप लोग कमेंट करके बताइए भैया फोर्टी एट का आंसर क्या होगा तब? कुछ नहीं होगा, कुछ होगा, हाँ क्या होगा? आइए हल करते हैं इसको, हम लोग भी जानने का प्रयास करते हैं। अगले पेज की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। कोई समस्या कोई डाउट होता फोन कॉल मतलब मैसेज से पूछ सकते हैं आप, अगर उम्मीद करते हैं अगर आपको याद होगा तो कर लेंगे। पूछा है कि एक बटे पाँच और दो बटे नौ में कौन सी परिमेय संख्या का युग्म होता है, जल्दी से बताइए कौन सा होगा। इसका तरीका किसी को पता है? अगर तरीका पता तो ठीक है, नहीं तो हम लगा के बता देंगे। इस तरीका एक, एक थोड़ा ट्रिक यूज करेंगे लग जाएगा। पहले इन लोग को दशमलव बदलते हैं। जब इनको दशमलव बदलेंगे एक बटे पाँच को तो ये हो जाएगा कितना, एक बटे पाँच को दशमलव बदलते हैं तो हो जाएगा जीरो दशमलव दो ना। थोड़ा सा अगर हम एक बटे पाँच को दशमलव बदलते हैं, एक बटे पाँच को, तो हो जाएगा जीरो दशमलव दो। जब हम दो बटे पाँच को बदलते हैं तब क्या हो जाएगा जीरो दशमलव चार। अब आते हैं इनको दशमलव बदलेंगे, इनको जब बदलेंगे दशमलव में तीन अंक के दशमलव तीन अंक पे दशमलव लग जाएगा, माने यहाँ दशमलव लग जाएगा, ये तीन अंक पे दशमलव लग जाएगा। ध्यान से देखिएगा, ये भी तीन अंक पे दशमलव, यहाँ भी दशमलव, यहाँ भी दशमलव, ये भी दशमलव, ये भी दशमलव, ये भी दशमलव, ये भी, इनके बीच माने दो से और चार के बीच में हो, तो दो चार के बीच कौन सी है? ये तीन और पाँच है, ये हो ही नहीं सकती। ये क्या है, एक है और ये दो है, ये भी नहीं हो सकता। ये चार पाँच हो ही नहीं सकता। इसका क्या होगा, इसका जो होगा वो विकल्प ए सही है। मेरी बात समझ लीजिए कि नहीं आप? इसका मतलब ये होगा ऊपर वाला कि जीरो दशमलव दो छः दो और जीरो दशमलव सात पाँच दो सात पाँच, ये किन के बीच में है? ये जीरो दशमलव दो और जीरो दशमलव चार के बीच में है, जबकि ये ये तीन है लेकिन पाँच क्या होगा, इससे ज़्यादा हो जाएगा, ये नहीं होगा। ये क्या है, दो से दोनों कम है, ये दोनों गलत। ये क्या है, दोनों इससे ज़्यादा है, ये भी गलत, इसलिए इसका विकल्प क्या होगा, ए इसका राइट आंसर होगा, ए इसका सही जवाब होगा। समझ में आया कॉन्सेप्ट या दोबारा तिबारा हम समझाएं? बताइए, समझ में आ गया आप लोग को? बताइए आप लोग को समझ में आया, आ गया कि नहीं आया मालिक? बताइए।
ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है पचास। कह रहा है कि एक भाग के प्रश्न में, ध्यान से पढ़िएगा, एक भाग के प्रश्न में भाजक भागफल का बारह गुणा और शेष का पांच गुणा है, यदि शेष अड़तालीस है तो भाज्य कितना होगा। ठीक, एक भाग के प्रश्न में भाजक भागफल का बारह गुणा और शेष फल का पांच गुणा है, यदि शेष अड़तालीस है तो भाज्य कितना होगा। आप इसे लगा लेंगे या हम इसे लगाकर आपको दिखाएं, बताइए कमेंट करके जल्दी से। हम्म, चलिए लगाते हैं। तब एक भाग के प्रश्न में भाजक भागफल का बारह गुणा है, तो सबसे पहले हम लोग भाजक निकालेंगे। भाजक निकालने के लिए क्या करेंगे, भाजक निकालने के लिए क्या करेंगे, ये यदि शेष अड़तालीस है तो हम गुणे कर देंगे किसमें, यदि हम गुणे, ये शेष का पाँच गुणा है और शेष का पाँच गुणा है कौन, यदि यदि आ, क्या रहा है, यदि भाजक भागफल का बारह गुणा और शेषफल का पाँच गुना है तो भाजक पहले निकाल लेते हैं। आइए निकालते हैं भाजक। तो भाजक निकालेंगे तो शेषफल का पाँच गुणा है, भाजक क्या होगा, निकालेंगे भाजक, ये शेषफल का पाँच गुणा है, शेषफल क्या है अड़तालीस, कितना गुना है पाँच, तो भाजक इसका कितना हो जाएगा, हो जाएगा दो सौ चालीस, टू हंड्रेड फोर्टी। आइए फिर वापस आते हैं। फिर हमने क्या देखा कि ये जब भाजक निकल गया आपका कितना दो सौ अस्सी, तो भागफल क्या होगा, भागफल क्या रहा है, भागफल भाजक का बारह गुना है, भाजक जो है भागफल का बारह गुना है और हमें क्या निकल गया भाजक, भागफल निकालना है तो बारह गुना है और हमें ये भी निकल गया, भाजक निकल गया, तो भाजक क्या होगा, एक मिनट रखिए, सॉरी वापस आते हैं। हमने देखा कि जो भागफल है, भागफल ये भाजक का बारह गुना है, ये क्या है भागफल भाजक का बारह गुना है और भाग भागफल पता नहीं भाजक कितना मिल गया हमें, हमें दो सौ चालीस मिल गया, दो सौ चालीस भागफल भाजक का, भागफल बारह गुना भाजक का ना, तो ये हो जाएगा यहाँ पे बारह, तो ये गुणे में इधर जाएगा भट्टे में, रुक जाइए एक लाइन में हम इसको लगा देते हैं ज़्यादा से अच्छा। हम पहले भागफल निकालना है, भागफल ही निकाल लेते हैं ना। भागफल बराबर दो सौ चालीस बटे बारह, तो क्या हो जाएगा बीस। तो हमें क्या क्या मिल गया, हमें मिल गया भाजक दो सौ चालीस, भागफल बीस। भागफल क्या मिल गया? बीस। कैसे मिल गया ये देखते हैं। यहाँ पर हम देखा एक भाग के प्रश्न में भाजक बारह, भाजक भागफल का बारह गुणा है और शेषफल का पांच गुणा। यदि शेषफल अड़तालीस हो तो अड़तालीस गुणे हमने बारह कर दिया, अड़तालीस गुणे पाँच <clears throat> तो हमें क्या निकल गया? अगर हम जैसे ही अड़तालीस, इस अड़तालीस का अड़तालीस गुणे पाँच करेंगे तो हमें क्या निकल गया? भाजक निकल गया। उस भाजक में बारह से भाग देंगे तो भागफल निकल गया, तो भागफल निकला बीस और भाजक निकला दो सौ चालीस। अब फार्मूला लग देंगे, क्या पूछना है, अब क्या पूछ रहा है? भाज्य बराबर। तो हम लोग प्रश्न में जानते हैं कि भाज्य बराबर, अब अगला प्रश्न जो हमारा होगा वो क्या होगा? भाज्य बराबर, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल। भाजक क्या होगा आपका? भाजक है 240, भागफल है 20, शेषफल है 48। तो क्या करेंगे, इन दोनों का गुणा करेंगे, तो गुणा करेंगे कितना हो जाएगा? चौबीस दुना ये हो जाएगा अड़तालीस सौ प्लस अड़तालीस, तो भाज्य क्या हो जाएगा? अड़तालीस अड़तालीस उत्तर। आइए इसका देखते हैं क्या होगा, इसका विकल्प क्या होगा? इसका विकल्प ये होगा अड़तालीस अड़तालीस। क्या होगा? अड़तालीस अड़तालीस, इसका विकल्प ए सही होगा। ठीक है, आज का टॉपिक पढ़ लीजिए, एक बार हम क्विक रिवीजन कर लेते हैं। एक बार मैं आपको दोबारा समझा दे रहा हूँ। कह रहा है भाग के प्रश्न में भाजक भागफल का बारह गुणा शेषफल का पाँच गुणा है, और यदि शेषफल अड़तालीस है तो कुछ नहीं करना। हमने क्या किया कि जो भाजक में हमने क्या किया, जो भाजक था, भाजक निकालने के लिए आ, कह रहा भाजक क्या है, शेषफल का पाँच गुणा, शेषफल अड़तालीस, अड़तालीस गुणे पाँच कर दिया तो हमें भाजक निकल गया दो सौ चालीस। फिर क्या रहा है, भाजक का बारह गुणा है तो बारह से भाग दे देंगे, तो बारह से भाग दे दिए तो दो सौ चालीस में से बारह दिए बीस निकल गया, तो बीस भागफल हो गया और दो सौ चालीस भाजक है। तो हमने क्या किया, इन दोनों को गुणा कर दिया, दो सौ चालीस गुणे बीस कर दिया, भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल अड़तालीस जोड़ दिया, इस प्रकार अड़तालीस सौ अड़तालीस आ गया उत्तर। ठीक, यहाँ से डाउट आपकी क्लियर हो गए हैं। अगर क्लियर हो गए हैं तो आइए एक बार हम क्विक रिवीजन कर लेते हैं, हम लोगों ने आज क्या क्या पढ़ा। तो कितने लोग लाइव हैं जल्दी से कमेंट करके बता दें, और हम एक बार पूरे प्रश्नों की समरी को हम एक तरफ से लाइव ले लेते हैं जी। और लोग कौन कौन लाइव हैं? एक लोग और, कोई बात नहीं, वीडियो को बाद में भी देख सकते हैं, अगर अभी लाइव नहीं है तो बाद में भी आप इसे देख सकते हैं आसानी के साथ। हो गया, ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग, एक बार पूरा रिवीजन कर लेते हैं। आज आज की क्लास को एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं, जो लास्ट में आए हैं वो इस वीडियो को जरूर देख लेंगे। चलिए, यहाँ पे हम लोगों ने क्या देखा, निम्न में कौन सी प्राकृतिक संख्या है? कौन सी प्राकृतिक संख्या? प्रश्न नंबर एक से शुरू किया हमने, तो मैंने बता दिया कि प्राकृतिक संख्या क्या होती है। सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या पूछा तो इसमें कोई पूछा नहीं, प्राकृतिक संख्या इसमें एक है। फिर इसमें पूछा है नौ का स्थानीय मान, हमने नौ का स्थानीय मान बता दिया। स्थानीय मान जाति मान क्या होता है आपको पता है, ठीक। किसी भी स्थान की जो प्लेस की वैल्यू होती है वो स्थानीय मान होता है, जो उसका खुद का मान होता है वो जाति मान होता है। यह हो गया। यहाँ पे हमने देखा कि किसी भी संख्या के अगर किसी भी संख्या के इकाई का अंक जीरो एक पाँच छः होता है, उसका वर्ग चाहे जितना भी कर दे, वर्ग चाहे घात जितनी भी लगा दे, उनकी इकाई का अंक सेम आता है। और इसमें कुछ नहीं था, पीछे वाला ही चीज़ था, यहाँ पे हमने यही दिखा दिया। यदि किसी भी संख्या के इकाई का अंक इन्हीं में से कोई एक है, जीरो एक पाँच छः में से कुछ भी है, तो उसका घात चाहे जितनी भी लगा दें, उनकी इकाई का अंक वही आएगा। फिर हमने यहाँ पे पढ़ा कि अगर दो विषम संख्याओं का योग हमेशा सम संख्या होगा, फिर अंतर और योग दोनों सम संख्या होगा। फिर उसके बाद इसमें हम लोग को देखना था निम्न में कौन सा कथन गलत है, तो गलत कथनों को हम लोगों ने यहाँ पे चयन किया। तो यहाँ पे पता चला माइनस चार चौवालीस से क्या है, यह एक प्राकृतिक संख्या नहीं है। फिर जीरो के बारे में देखा, जीरो क्या है, एक पूर्ण संख्या है, एक वास्तविक है, पूर्णांक, लेकिन प्राकृतिक संख्या नहीं है। फिर आगे हम लोगों ने यहाँ पे भी बहुत सारे प्रश्नों को देखा कौन से गलत है, इनको भी हम लोगों ने पढ़ लिया था, ठीक। इन प्रश्नों को भी हम लोगों ने पढ़ लिया पूरे अच्छे तरीके से, माने हमने कोई भी डाउट, कोई भी टॉपिक हम आपके लिए छोड़े ही नहीं थे, ताकि आपको भविष्य में गलती या दिक्कत होने पाए, ठीक है। फिर आगे हम लोगों ने यहाँ पे अन्य चीज़ों को यहाँ पे देखा कि ये प्रश्न कैसे लगते हैं, इनको भी हम लोगों ने लगाया, हल किया, सॉल्व करके दिखाया आपको। फिर इन प्रकार के प्रश्नों को हल किया। आप इसकी स्क्रीनशॉट चाहे तो रख सकते हैं। और ये देखिए प्रश्न को लगाया, पाई क्या है, पाई का जो सन्निकट, देखिए पाई क्या होते हैं, यहाँ देखिए मैंने डाउट क्लियर पूरा कर दिया आपका कि पाई क्या है, आ, एक स्वयं अपरिमेय है, लेकिन पाई का मान परिमेय है, लेकिन पाई का बाईस बटा सात सन्निकट मान होता है। कैसा मान होता है, सन्निकट मान होता है। इसके बारे में इसकी एक ट्रिक सिखाई मैंने यहाँ पे आके, ट्रिक वाला गायब हो गया क्या जी, मैंने ट्रिक वाला जो प्रश्न कराया शायद गायब हो गया, हाँ, ट्रिक वाला शायद क्वेश्चन ही गायब हो गया सर। वैसे आप देख लीजिएगा, मैंने ट्रिक वाला पूरा पूरा कराया है, गायब हो गया क्या, चलिए कोई बात नहीं, गायब हो गया तो कोई दिक्कत नहीं है। इस प्रकार आप लोगों ने इसको पूरा देख लीजिएगा पूरा लास्ट तक, ठीक। और E-Learning With Durgesh में जुड़े रहने के लिए आप सभी का स्वागत है। E-Learning With Durgesh, with Durgesh, ठीक। आप सही सर्च कर सकते हैं और साथ ही साथ आप रेफरल कोड यूज करेगा E-Learning With Durgesh, आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा और इसके बाद में जानकारी उपलब्ध हो जाएगी। तो आगे फिर हम लोग देख लेते हैं आगे क्या क्या हम लोगों ने पढ़ा। फिर आप भाजक का नियम पढ़ लिया, बाकी प्रश्न की सीरीज को हम लोग कल पढ़ेंगे, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग का। और आप अगर आपके मन में कोई प्रश्न आ रहा हो तो पूछ सकते हैं, नहीं तो thanks for watching this video. कोई प्रश्न कोई मन में आ रहा हो तो पूछ सकते हैं। कोई प्रश्न नहीं आ रहा है? यहाँ पे भी हमने करा दिया था। अच्छा, कुछ प्रश्न हमने यहाँ पे करा दिए हैं, ठीक है, तो ये भी देख लीजिएगा।